मेरे प्यारे Future Chartered Accountants, आप सबका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हो, this is the channel which is named as Shreenidhi Borikar CA Intermediate. यहाँ पर आपको CA Intermediate से रिलेटेड वीडियोस मिलने वाले हैं। और जैसा आप जाओगे वीडियो सेक्शन में, तो वीडियो सेक्शन में आप देखोगे कि अभी रिसेंटली मैंने तीन वीडियोस अपलोड किए हैं, which is lecture number one, two and three. तीनों लेक्चर्स आपका CA Intermediate का जो ग्रुप टू है, जिसमें पेपर आपका Auditing and Ethics वाला जो सब्जेक्ट है, उससे रिलेटेड वीडियोस है। चैप्टर नंबर वन के ये तीनों वीडियोस है, ठीक है जी। और आप अगर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में 2024-25 में आपकी CA Inter की जो Audit का पेपर होने वाला है, जो एग्ज़ाम्स होने वाली है, उससे रिलेटेड वीडियोस आपको मिलने वाले हैं। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को यूट्यूब के ऊपर ज़रूर ढूंढिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और अपने CA Students साथियों के साथ, मित्रों के साथ इस चैनल को और वीडियोस को शेयर करिए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमारी पढ़ाई शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे Future Chartered Accountants, हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या पढ़ लिया है? हम लोगों ने अभी तक पढ़ लिया है आपका टॉपिक नंबर तीन, जिसका नाम है meaning and nature of Auditing. उसके बाद उसके बाद हम लोगों ने कंप्लीट किया है पढ़ाई टॉपिक नंबर फोर की, जिसका नाम है interdisciplinary nature of Auditing, which is relationship with diverse subject, ठीक है। फिर हमने टॉपिक नंबर पाँच जो है आपका, which is named as objectives of Audit, इन तीनों टॉपिक्स की पढ़ाई हम लोग कर चुके हैं। अब हमारा मोटिव क्या है, आज का हमारा टारगेट है, इस वीडियो के साथ हम अपनी पढ़ाई पूरी करने वाले हैं एक टॉपिक के बारे में जिसका नाम है scope of Audit, what it includes and what it does not include. यानी अब यहाँ पे ना थोड़ा सा एक इंस्टीट्यूट ने थोड़ा सा झोल किया हुआ है नॉमेनक्लेचर में, यानी टाइटल देते वक्त। वो कैसा हुआ, आपका जो मेन टॉपिक है वो है आपका स्कोप ऑफ Audit, ठीक है। फिर जो आपका 6.1 होना चाहिए था वो होना चाहिए था what it includes. क्यों? क्योंकि नीचे जब आओगे आप लोग तब आपको यहाँ पे दिख रहा है scope of Audit, what it does not include, और इसको इंस्टीट्यूट ने 6.1 दिया है। So basically this is your 6.2। तो आपका ये जो टॉपिक है जिसका नाम है, क्या है नाम इसका, स्कोप ऑफ Audit. तो मेरे प्यारे Future Chartered Accountants, scope of Audit आपका जो टॉपिक है उस टॉपिक में आपको दो विषय समझने हैं।
6.1 में आप पढ़ोगे व्हाट इट इंक्लूड्स, यानी Audit में कौन सी बातें, कौन सी चीज़ें, कौन सी प्रोसीजर्स इंक्लूड की जाती है। और 6.2 आपका है what it does not include. ठीक है मेरे प्यारे फ्यूचर चार्टर्ड्स, तो ये बेसिक चीज़ मैंने आपको इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल की एक छोटी सी, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स में छोटी-छोटी बातें होते रहती है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको आगे बढ़ना है। हाँ, और अभी जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे, हम अपना what it includes, scope of audit में क्या आता है और स्कोप ऑफ Audit में क्या नहीं आता है, ये पढ़ने के बाद, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी लेने के बाद हमारे सामने आते हैं तीन सवाल जिसको इंस्टीट्यूट ने कहा कहा है test your understanding 1, test your understanding 2 और उसके बाद है टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग 3। ये तीनों के तीनों सवाल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना। इन तीनों का आंसर हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, वो भी इसी वीडियो में। ठीक है जी, अब हम लोग आते हैं वापस हमारे नोट्स में। ठीक है, इतनी बेसिक चीज़ें जो थी हमारे इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल से रिलेटेड वो मैंने आपको बता दी। अब हम लोग जंप करते हैं हमारे स्टडी मटेरियल में और वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि हमारे इंडेक्स में स्कोप ऑफ Audit में जब हमने उस स्टडी मटेरियल को और अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज किया तब हमें वहाँ से क्या-क्या टॉपिक्स मिलते हैं। देखो जी, ये है आपके सामने इंडेक्स टॉपिक का जो है scope of audit, what it includes. तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं मेरे प्यारे मित्रों इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम क्या पढ़ेंगे, ये जो स्कोप वर्ड है ना, इसका मीनिंग यानी डेफिनेशन हम लोग समझ लेंगे। उसके बाद में स्कोप ऑफ Audit क्या होता है वो हम समझेंगे। ठीक है, तो पहले तो हम स्कोप वर्ड की डेफिनेशन देखेंगे, उसके बाद हम देखने वाले हैं पर्पस ऑफ एन Audit. ठीक है, Audit का पर्पस क्या होता है, क्योंकि वो हमारे लिए ज़रूरी होने वाला है। फिर इंट्रोडक्शन में पॉइंट नंबर सी में हम पढ़ने वाले हैं intended users of financial statement. ये बेसिक चीज़ें जो है इंट्रोडक्शन के जो तीन पॉइंट्स है ए, बी और सी, ये इस पूरे टॉपिक को समझने के लिए आपका फाउंडेशन होने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद पॉइंट नंबर 2 में हम लोग पढ़ेंगे एनहांसिंग कॉन्फिडेंस थ्रू Audit. इसमें हमें दो बातों के ऊपर ध्यान देना है। पहली बात है आपका expression of opinion by auditor, क्योंकि Audit का पर्पस क्या होता है, जो हमने सबसे पहले वीडियो में अपना पढ़ाई की थी, वो क्या पढ़ाई की थी हम लोगों ने, कौन सा टॉपिक था याद करने की कोशिश करो। वो टॉपिक था meaning and definition of auditing. उसमें हम लोगों ने ये तीन लाइन वाली जो डेफिनेशन थी या मीनिंग था उसको हमने पढ़ा था। तो Audit क्यों करते हैं, यहाँ से हमें पता चला कि Audit किया जाता है to express an opinion on the financial statements of any entity. ये बेसिक चीज़ हमें यहाँ से पता चली। फिर जैसे ही हम वापस आते हैं तब हमें दिखता है कि दूसरा पॉइंट हमें क्या पढ़ना है, एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। यानी कोई भी एंटिटी हो, जैसे कि आपकी सोल प्रोपराइटर हो गया, आपकी कंपनी हो गई, एलएलपी हो गई, पार्टनरशिप फर्म हो गई, जितने भी लीगल स्टेटस गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज किए हैं टू कंडक्ट कमर्शियल ट्रांजैक्शंस, वो सारे अपनी आंखों के सामने आप लेके आओ। ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ, जब भी कोई एंटिटी कमर्शियल ट्रांजैक्शन को कंडक्ट करती है तो वो हमेशा करेंसी का इस्तेमाल करती है। यानी क्या होता है, inflow and outflow of economic resources in the form of money and goods और सर्विसेज। ये बेसिक चीज़ों का लेन देन होता है। तो इन्हें रिकॉर्ड करने के लिए हमारे पास कुछ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क होता है, जैसे कि कंपनीज के लिए शेड्यूल थ्री में आपके बैलेंस शीट और पीएनएल का फॉर्मेट दिया हुआ है। बैंकिंग कंपनीज के लिए स्पेसिफिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का फॉर्मेट है, उसी फॉर्मेट में उन्हें रिपोर्टिंग करनी है। इंश्योरेंस कंपनीज के लिए स्पेसिफिक फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फॉर्मेट दिया है, उन्हीं को फॉलो करके आप लोगों को इंश्योरेंस कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने पड़ते हैं। इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज हो गई, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हो गई, जो जहां पर भी आपकी रेगुलेटरी अथॉरिटी है, उस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने अगर कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट दिया है तो उसी फॉर्मेट में आपको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो उसे कहते हैं हम लोग क्या, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। अब इस फ्रेमवर्क में और भी बातें इंक्लूड होती है। कौन सी? जो भी बात करेंसी को इंपैक्ट करती है, जो भी बात अकाउंटिंग को इंपैक्ट करती है, वो इंक्लूड होगी। इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी स्टैट्यूट है उसमें बताए गए फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क प्लस आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स प्लस आपका Indian accounting standards plus Institute of Chartered Accountants of India ने अकाउंटिंग एस्पेक्ट्स के लिए जितने भी गाइडेंस नोट्स इशू किए हैं, जो भी एडवाइजरी इशू की है, जो भी स्पेसिफिक सर्कुलर नोटिफिकेशन अकाउंटिंग से रिलेटेड इशू किया है, वो सारा का सारा इंक्लूड किया जाता है आपके फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क में। अब ये मैनेजमेंट के ऊपर होता है कि उन्हें डिसाइड करना है कि उनकी एंटिटी का लीगल स्टेटस क्या है, उनका बिजनेस एनवायरनमेंट क्या है और उनको कौन से कौन से लॉज, लीगल कंप्लायंसेस और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क अप्लाई करता है और उसके हिसाब से उनको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर करना होता है। तो ये बेसिक चीज़ें हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। दूसरी बात क्या सीखेंगे हम लोग, पॉइंट नंबर तीन। अब पॉइंट नंबर एक और दो में क्या होगा कि हमारा माइंड जो है वो सेट हो जाएगा इस स्कोप को अच्छे तरह से समझने के लिए। फिर पॉइंट नंबर थ्री में हम ये जानेंगे कि जो स्कोप ऑफ Audit है उसमें कौन सी चीज़ें इंक्लूड होती है। अब तक हमें ये तो पता चल गया कि जितनी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तैयार करने की जो जिम्मेदारी होती है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो होती है मैनेजमेंट की यानी एंटिटी की। ऑडिटर जो है वो एक थर्ड पार्टी होता है, करेक्ट। वो ऑर्गेनाइजेशन के एंटिटी के बाहर का आदमी होता है जिसे सिर्फ क्रॉस चेक यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स 12 महीनों में हमारे फाइनेंशियल ईयर में जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होंगे उसका हम रिकॉर्ड क्रिएट करेंगे यानी बुक कीपिंग करेंगे, उसके बाद उसकी अकाउंटिंग करेंगे और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बनाएंगे। ये सारी जिम्मेदारी एंटिटी के साथ होती है। अब ऑडिटर की एंट्री कहाँ पे होती है? ऑडिटर की एंट्री होती है थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनने के बाद। तो जो ऑडिटर है वो जो काम करता है उसका स्कोप क्या है, यानी Audit के प्रोसेस के दौरान एक ऑडिटर को क्या-क्या चीज़ें करनी होती है उसे कहा जाता है स्कोप ऑफ Audit. फिर पॉइंट नंबर ए क्या पढ़ेंगे हम लोग स्कोप ऑफ Audit में? Coverage of all aspects of entity, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट्स होंगे, एंटिटी से रिलेटेड जितने भी फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स होंगे, जो, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इंपैक्ट करते हैं वो सारे Audit में कवर होने वाले हैं। पॉइंट नंबर बी में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? पॉइंट नंबर बी में हम लोग क्या पढ़ेंगे? तो पॉइंट नंबर बी में हम लोग पढ़ने वाले हैं study and assessment of accounting systems, यानी एक ऑडिटर को जो भी एंटिटी है उसकी, उस एंटिटी ने कौन से अकाउंटिंग सिस्टम्स को शुरू रखा है अपने कंपनी में वो देखना पड़ेगा। दूसरा इंटरनल कंट्रोल्स, तीसरा टेस्ट इंक्वायरीज एंड प्रोसीजर्स। तो इस तरीके से हमें अपने Audit की शुरुआत करनी होती है। फिर पॉइंट नंबर सी में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? पॉइंट नंबर सी में हम लोग पढ़ने वाले हैं, नंबर पॉइंट नंबर सी का हेडिंग है proper disclosure of financial information. तो 12 महीनों में यानी फाइनेंशियल ईयर में 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक जितने भी ट्रांजैक्शंस एक कंपनी करने वाली है, एक ऑर्गेनाइजेशन करने वाली है, जिसमें इकोनॉमिक इनफ्लो एंड आउटफ्लो होने वाला है, तो वो सारे के सारे ट्रांजैक्शंस का प्रॉपर डिस्क्लोजर होना चाहिए। ठीक है, पॉइंट नंबर वन में हम क्या पढ़ेंगे? Summarising transactions and events, that is accounting. दूसरा जजमेंट्स मेड बाय मैनेजमेंट। अब ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते समय जो मैनेजमेंट होती है वो बहुत सारे डिसीजंस लेती है, बहुत सारे जजमेंट्स लेती है, बहुत सारे अकाउंटिंग एस्टिमेट्स बनाती है, फ्यूचर का फोरकास्टिंग करती है और इन सारे चीज़ों का इन सारे चीज़ों को नज़र में रखते हुए अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाती है। तो ऑडिटर को मैनेजमेंट ने ऐसे कौन से जजमेंट्स लिए हैं जिनका इम्पैक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे पड़ने वाला है, उन चीज़ों के ऊपर भी ध्यान देना होता है। पॉइंट नंबर तीन में हम क्या पढ़ेंगे? Selection and consistent application of accounting policies. अब अकाउंटिंग पॉलिसी मतलब क्या? जैसे हो गया डेप्रिसिएशन, तो डेप्रिसिएशन में आप लोग कौन सी मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन यूज़ करने वाले हो, स्ट्रेट लाइन मेथड या फिर आप return down value method use करते हो, तो वो कंसिस्टेंटली अप्लाई करनी है। इसका मतलब क्या कि एक साल स्ट्रेट लाइन मेथड, उसके अगले साल रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, उसके अगले साल स्ट्रेट लाइन मेथड, ऐसे नहीं चलेगा। जो ये मेथड आपने एक बार फॉलो की है उसको consistently year on year apply करते रहो। तो ऐसे सिनेरियोज को कहते हैं selection of consistent application of accounting policies. फिर पॉइंट नंबर चार में हमें क्या पढ़ना है? हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। ये सबसे मेन बात है और ये सबसे कॉमन सेंस वाली बात है। जैसे कि ये है हमारी समय की डंडी, ये है हमारे अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च। इसका मतलब ये हो गए हमारे बारह महीने। अब देखो ऑडिटर की एंट्री जो है ये थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद होती है, ठीक है। यहाँ पर हमारे ऑडिटर साहब की एंट्री होती है। इसका मतलब क्या होता है कि ऑडिटर साहब को जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाने वाली है वो पास्ट पीरियड की होती है। दैट मीन्स अप्रैल से लेकर मार्च तक की जो इंफॉर्मेशन होगी वो हमारे ऑडिटर साहब को बारह महीनों की इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। दैट मीन्स पास्ट पीरियड की। तो ऑडिटर को हमेशा ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि वो जिन चीज़ों का Audit करने वाला है वो है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। वो करंट पीरियड के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का Audit नहीं करने वाला है। जो ट्रांजैक्शन पास्ट में हो चुके उनके बारे में हमें फाइनेंशियल Audit करना होता है। ये बेसिक चीज़ें हो गई। फिर पॉइंट नंबर तीन हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है, ठीक है। तो इसका मतलब Audit में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती है ये हमें पॉइंट नंबर तीन में पता चला। Coverage of all aspects of entity, reliability and sufficiency of financial information and proper disclosure of financial information. इन तीन मेजर सेगमेंट्स में पूरा का पूरा Audit का स्कोप आता है। उसके बाद पॉइंट नंबर चार में हम लोग पढ़ने वाले हैं scope of audit, what it does not include, यानी Audit में कौन सी चीज़ें इंक्लूड नहीं की जाती। तो उसमें हम दो बातें पढ़ेंगे, पॉइंट नंबर ए और पॉइंट नंबर बी। इसका मतलब what it includes and what it does not include में दो मेजर सेगमेंट्स हैं, पॉइंट नंबर ए और point number B. Point number A में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, ड्यूटीज आउटसाइड ऑडिटर्स कॉम्पिटेंस। जैसा कि मेरे प्यारे Future Chartered Accountants, हम लोगों ने एक टॉपिक पढ़ा था, उस टॉपिक का नाम क्या था?
उस टॉपिक का नाम था इंटरडिसिप्लिनरी नेचर ऑफ Auditing। इसका मतलब क्या होता है कि जब भी आप कोई Audit करते हो तो आपके पास Audit की फील्ड के अलावा भी कुछ फील्ड्स हैं, उनका नॉलेज होना चाहिए। तब हमें क्या पता चला था कि एक ऑडिटर के पास Audit के फील्ड के अलावा भी अकाउंट, अकाउंटिंग का नॉलेज होना चाहिए, Law का नॉलेज होना चाहिए, economics, behavioural science, statistics and mathematics, data processing, financial management and production. तो इन फील्ड्स का नॉलेज ऑडिटर के पास होना ज़रूरी चाहिए, होना ज़रूरी है। ये बेसिक चीज़ हमने पढ़ी थी। अब यहाँ पे उसका, यहाँ पे वो चीज़ रिलेट होती है। क्या कहते हैं ये लोग यहाँ पे? Scope of audit, what it does not include. यानी Audit में ऐसी चीज़ें, ऐसे Audit प्रोसीजर्स, ऐसे टास्क इंक्लूड नहीं होंगे जिसका कॉम्पिटेंस एक ऑडिटर के पास नहीं है। तो जो आठ फील्ड्स है वो कॉम्पिटेंस हमारे पास है जो इंटरडिसिप्लिनरी नेचर में हमने पढ़ा था, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक ऑडिटर के पास कॉम्पिटेंट नहीं होता है। वो कौन सी चीज़ें हैं वो हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो ड्यूटीज आउटसाइड ऑडिटर्स कॉम्पिटेंस, कौन सी चीज़ें हैं वो? जैसा कि फिजिकल कंडीशन ऑफ एसेट। तो एक ऑडिटर इंजीनियर नहीं है, उसको मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन सारी चीज़ों का नॉलेज नहीं है। तो जब किसी भी एसेट का फिजिकल वेरिफिकेशन करना है तो उसे एक एक्सपर्ट इंजीनियर की ज़रूरत पड़ने वाली है, करेक्ट। पॉइंट नंबर टू में क्या है? Suitability and life of civil structure. तो एक ऑडिटर यानी एक क्वालिफाइड Chartered Accountant, उसके पास आर्किटेक्चर और सिविल इंजीनियरिंग का नॉलेज नहीं है, वो उसके कॉम्पिटेंस के बाहर है। तो ऐसे जब भी टास्क आएंगे Audit में तो हमें उस रिलेवेंट एक्सपर्ट की मदद लेनी पड़ेगी। पॉइंट नंबर तीन में हम क्या पढ़े, पढ़ने वाले हैं? ऑथेंटिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स। तो जैसा कि बहुत बार क्या होता है कि फाइनेंशियल फ्रॉड करने के लिए नकली या फेक डॉक्यूमेंट्स बनाए जाते हैं। तो एक ऑडिटर के पास ये कॉम्पिटेंट नहीं होता है कि वो असली डॉक्यूमेंट कौन से हैं और नकली डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं, उनमें फ़र्क कर सके। That means वो डॉक्यूमेंट्स को ऑथेंटिकेट नहीं कर सकता, ये उसके कॉम्पिटेंस के बाहर है। अब यहाँ पे जो तीन चीज़ें मेंशन की गई है, these are the examples, ये एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऑडिटर के कॉम्पिटेंस के बाहर होती है, लेकिन हमें समझाने के लिए, हमारा स्टडी मटेरियल को एक रोबस्ट स्ट्रक्चर देने के लिए हमें यहाँ पे उन बहुत सारी चीज़ों में से तीन बातें बताई गई है जो ऑडिटर के कॉम्पिटेंस के बाहर होती है। इन तीन बातों के अलावा भी और बातें होती है जो एक ऑडिटर के कॉम्पिटेंस के बाहर है, उसके बारे में आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है। फिर Audit पॉइंट नंबर बी में हम क्या देखेंगे, audit is distinct from investigation. ये बात हमें समझनी पड़ेगी कि दो प्रोसेसेस है, एक होता है Audit और एक होता है इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन है ना बहुत स्पेसिफिक होता है, उसमें एक स्पेसिफिक गोल होता है, लेकिन Audit का स्पेसिफिक गोल क्या होता है कि हमें अप, अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करना है on financial statements as a whole, यानी पूरे के पूरे सिनेरियो पे हमें अपना as an auditor express opinion express करना है। लेकिन जो इन्वेस्टिगेशन होता है वो ज़रूरी नहीं है कि पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का इन्वेस्टिगेशन हो, हो सकता है सिर्फ डेटर्स का इन्वेस्टिगेशन हो, हो सकता है सिर्फ क्रेडिटर्स के अमाउंट का इन्वेस्टिगेशन हो, हो सकता है कि सिर्फ सैलरी के अमाउंट का इन्वेस्टिगेशन हो। तो इन्वेस्टिगेशन जो है ना उसमें हम फ्रॉड फाइंडिंग, हमारा माइंडसेट होता है कि हमें स्पेसिफिकली फ्रॉड फाइंडिंग करना है या कुछ क्रिमिनल एक्टिविटी हुई है उसको अनअर्थ करना है। लेकिन Audit में बेसिक माइंडसेट क्या होता है कि हमें ओवरऑल जो सिनेरियो है उसके ट्रू एंड फेयर नेचर के ऊपर अब ऑडिटर का based on audit evidence opinion देना होता है। तो बहुत बड़ा फर्क है Audit की प्रोसेस में और इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस में, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन तब होता है जब ये एलेज्ड है, ये हम मान के चलते हैं कि वहां पे कुछ ना कुछ फ्रॉड हुआ है या वहां पे कुछ क्रिमिनल या इलीगल एक्टिविटी हुई है, जबकि Audit में हम ऐसा माइंडसेट <clears throat> नहीं रखते हैं। हाँ, तो जबकि Audit में हम लोग वैसा माइंडसेट नहीं रखते। Audit में हमारा माइंडसेट क्या होता है कि सब कुछ ठीक ठाक है, हमारा काम क्या है, बस सैम्पलिंग और टेस्टिंग बेसिस के ऊपर ट्रांजैक्शन को चेक करो और अपना एक ओवरऑल ओपिनियन दो कि सब कुछ ट्रू एंड फेयर है या नहीं है। इस तरीके से काम होता है। तो ये बात हमें यहाँ पॉइंट बी में से पता चलने वाली है। तो ये जो इन्वेस्टिगेशन वाला पोर्शन है ये ऑडिटर के ड्यूटी के बाहर होता है, ऑडिटर का काम इन्वेस्टिगेशन का नहीं होता। पॉइंट नंबर वन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, an audit is not an official investigation into alleged wrong doing. Audit is distinct from investigation and objective of audit देखेंगे और उसके बाद में स्कोप देखेंगे। तो बेसिकली इन सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। तो इस तरीके से मेरे प्यारे बच्चों आपका स्कोप ऑफ Audit वाला टॉपिक बनता है। और सबसे आखिरी में ये सारी पढ़ाई होने के बाद हमारे पास जो टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग वाला पोर्शन है वहाँ पे तीन क्वेश्चन हमारे इंस्टीट्यूट ने दिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है। वो एग्जाम में आने के चांसेस, यानी उस टॉपिक पर क्वेश्चन आने के चांसेस है। मैं ये नहीं कहता कि इंस्टीट्यूट का वैसे का वैसा क्वेश्चन आ जाएगा, लेकिन समवॉट सिमिलर क्वेश्चंस आने के चांसेस है। तो अब हमारा ड्यूटी क्या है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमारे टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं, जो कि है हमारा टॉपिक नंबर चार, जिसका हेडिंग है स्कोप ऑफ Audit. ठीक है जी, ये वाला टॉपिक हम लोग पढ़ते हैं, आ जाओ।
सबसे पहला पोर्शन है हमारा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हमें क्या पढ़ना है, तो हम सबसे पहले जो स्कोप वर्ड है उसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। The word scope refers to the extent और रेंज ऑफ सब्जेक्ट, एरिया और activity in the context of project, studies और task. Scope defines what will be included and what will be excluded. It sets out, it sets boundary, boundaries and determines the focus, objectives and deliverables of the work to be done. तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट वर्ड कौन से कौन से हैं? <clears throat> यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट वर्ड है ये वाला, the word scope refers to the extent और रेंज ऑफ सब्जेक्ट, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है। उसके बाद में एरिया और एक्टिविटी, ये लाइन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। उसके बाद in the context of projects, in the context of project, studies और task, scope defines what will be included and what will be excluded. Scope का मतलब सिंपल सिंपल है, जैसा हमारे स्टडी मटेरियल में दिया है। स्कोप मतलब आपके टास्क में, आपकी एक्टिविटी में, आपके प्रोजेक्ट में क्या आपको करना है और क्या आपके स्कोप के बाहर है। That means वो एक्टिविटी, वो टास्क आपको नहीं करनी है। ये बेसिक डेफिनेशन हो गई आपके स्कोप के वर्ड की। और इसी के इसी डेफिनेशन यानी स्कोप वर्ड के डेफिनेशन के स्ट्रक्चर को जब हम Audit के ऊपर अप्लाई करते हैं तो स्कोप ऑफ Audit में भी हमें दो सवाल मिलते हैं कि Audit में क्या इंक्लूड होता है और Audit में क्या, क्या इंक्लूड नहीं होता है। ये दो बेसिक चीज़ें हमें यहाँ से मिल जाती है। अब आगे Audit का पर्पस क्या होता है? The purpose of an audit is to enhance the degree of confidence of intended users in the financial statements. Intended users of financial statements कौन-कौन होता है? तो सबसे पहले दो कैटेगरीज में उसे क्लासिफाई किया जाता है, एक है इंटरनल यूजर्स, दूसरे है एक्सटर्नल यूजर्स। अब ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उसमें क्या-क्या चीज़ें आती है आपकी? P and L, balance sheet, schedules, notes, cash flow statement. यानी जो भी आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं बारह महीनों में एक फाइनेंशियल ईयर में, वो उससे रिलेटेड फाइनेंशियल डेटा आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट करते हो और उसे कहा जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो इसके जो इंटेंडेड यूजर्स है वो दो कैटेगरीज में क्लासीफाई किए जाते हैं, internal users and external users. Internal users में आपके आते हैं ओनर्स एंड मैनेजमेंट, क्योंकि वो एंटिटी के बारे में सारे डिसीजंस लेते हैं, वही बिजनेस चलाते हैं, उनके पास ही डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी होती है, इसीलिए उन्हें कहा जाता है इंटरनल यूजर्स। एक्सटर्नल यूजर्स में कौन-कौन आते हैं? इन्वेस्टर्स, वो सिर्फ पैसा देते हैं, उनके पास बिजनेस को चलाने की अथॉरिटी नहीं होती है। उसके बाद एम्प्लॉयज़, एम्प्लॉयज़ सैलरी बेसिस पे काम करते हैं, उनके पास भी बिजनेस को चलाने की अथॉरिटी नहीं है, जो काम डेलीगेट किया जाएगा वो आपको करना पड़ेगा, अदरवाइज आप दूसरा जॉब ढूंढ सकते हो। इसीलिए सैलरीड एम्प्लॉयज़ को भी हमने एक्सटर्नल कैटेगरी में रखा है। तीसरे आपकी आते हैं गवर्नमेंट एंड उसकी एजेंसी, जिसको लीगल कंप्लायंस, एनवायरमेंटल कंप्लायंस और टैक्सेशन के लिए आपकी ज़रूरत होती है। चौथा आता है आपका क्रेडिटर्स, जो यानी सप्लायर्स, जो आपको उधारी पे सामान, गुड्स, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं।
उसके बाद आते हैं आपके मनी लेंडर्स, यानी जो बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जो फाइनेंसर्स होते हैं, जो आपको working capital and long term capital provide करते हैं बिजनेस के लिए। और उसके बाद में आती है सोसाइटी एट लार्ज, यानी मेरे और आपके जैसे लोग। अब सोसाइटी एट लार्ज में क्या क्या चीज़ें हमें ज़रूरी होती है कि सोसाइटी एट लार्ज मीन्स एक बिजनेस एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता है या नहीं, ये हमारे लिए मायने रखता है। एक बिजनेस हमारे देश का नाम रोशन करता है या नहीं, ये हमारे लिए मायने रखता है। एक बिजनेस हमारे एनवायरनमेंट पे पॉजिटिव इम्पैक्ट डालता है या निगेटिव इम्पैक्ट डालता है, ये भी हमें जानना ज़रूरी है। एक बिजनेस क्या लीगल एक्टिविटी करता है या इलीगल एक्टिविटी करता है, क्रिमिनल एक्टिविटी में तो इन्वॉल्व नहीं है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग में तो इन्वॉल्व नहीं है, क्या वो हमारे देश का नाम खराब करता है या क्या वो क्रिमि ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है जिसमें सोसाइटी इंटरेस्टेड होती है। सोसाइटी डायरेक्टली उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इंटरेस्टेड नहीं है, बट सोसाइटी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली दोनों तरीके से एक very very functional business organisation में इंटरेस्टेड होती है, क्योंकि वो हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ का एक बहुत बड़ा माध्यम होता है। तो इस तरीके से इंटरनल यूजर्स और एक्सटर्नल यूजर्स फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के होते हैं। उन हर एक का अपना अपना एक ऑब्जेक्टिव होता है। तो वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल कैसे होगा? जब उन्हें प्रॉपर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो Audit का जो पर्पस होता है वो क्या होता है? To enhance the degree of confidence of intended users. अब जो इंटेंडेड यूजर्स है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उनको हमेशा फाइनेंशियल नॉलेज हो, यानी उनको अकाउंटिंग आती हो, उनको फाइनेंशियल मैनेजमेंट आता हो, उनको इकोनॉमिक्स आता हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। वो नॉर्मल लोग भी हो सकते हैं। कोई इंजीनियर है तो उसे accounting, income tax, GST, investment, finance ये बातें आती हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। उसको इंजीनियरिंग आती है। कोई डॉक्टर है उसको डॉक्टरी आती है, है ना। तो ऐसे केसेस में जो इंटेंडेड यूजर्स है वो, वो क्या कर, उन्हें क्या चाहिए होता है? एक क्वालिफाइड पर्सन चाहिए होता है, एक न्यूट्रल पर्सन चाहिए, न्यूट्रल एंड क्वालिफाइड पर्सन चाहिए होता है जिसको अकाउंटिंग, फाइनेंस, इकोनॉमिक्स इन सब का नॉलेज हो, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को क्रेडिबिलिटी दे सके। तो ये इंटेंडेड यूजर्स क्या करते हैं? एक ऑडिटर, इंटेंडेड यूजर्स और मैनेजमेंट यानी एंटिटी मिलके एक थर्ड पार्टी यानी एक एक्सटर्नल पार्टी को हायर करते हैं जो क्वालिफाइड Chartered Accountant होता है, और उसको कहते हैं कि आप एकदम न्यूट्रल मैनर में इंडिपेंडेंटली हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को वेरीफाई करो और अपना एक सर्टिफिकेट दो कि हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक है या नहीं है। तो ये होता है Audit का पर्पस। बेसिक चीज़ समझ में आ गई। फिर पॉइंट नंबर सी पे हम लोग क्या आते हैं? Intended users of financial statements. Users of financial statements may be shareholders, employees, customers, government, regulatory authorities, bankers, etcetera, जो मैंने अभी अभी यहाँ पे डिस्कस डिस्कस करते वक्त आपको बता दिया है। तो बेसिकली हमारा पॉइंट नंबर वन जो है वो यहाँ पर तीनों पॉइंट्स का डिस्कशन कंप्लीट होता है। इससे क्या हुआ, हमारे माइंड में Audit से रिलेटेड एक प्रॉपर स्पेस तैयार हुई है। अब उस स्पेस पे हम अपना फाउंडेशन बिल्डअप करने वाले हैं, ठीक है। जो क्लैरिटी नहीं थी हमारे हम लोगों के माइंड में, तो वो क्लैरिटी लाने के लिए हमने इंट्रोडक्शन वाला पोर्शन पढ़ा। अब उस क्लैरिटी को हम और एनहांस करते हैं, एनहांसिंग कॉन्फिडेंस थ्रू Audit. अब Audit में एनहांस कॉन्फिडेंस एनहांस कैसे होगा कि जो न्यूट्रल पर्सन है, जैसे आप एग्जाम्पल देखो, अगर आप अपना खुद का एग्जाम्पल अगर देखते हो तो जैसा आपको कोई लैपटॉप खरीदना है या आपको कोई मोबाइल खरीदना है या आपको कोई इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ खरीदनी है जिसमें इन्वेस्टमेंट बड़ी अमाउंट है, दस हज़ार से लेकर डेढ़ लाख तक, ठीक है। <clears throat> तो आप क्या करोगे, डायरेक्टली जाके उसको परचेस नहीं करते हो। पहले आप अपने फ्रेंड सर्कल में देखते हो कि कौन सा ऐसा बंदा है या कौन सी ऐसी बंदी है जिसको इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट है, जिसको सारी updated information mobile, tablet, laptops, इनसे रिलेटेड इनके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, रैम कितना चाहिए, एचडीडी चाहिए या एसएसडी चाहिए, उसके बाद में कौन से कौन से ऐप्स आपके चलने चाहिए, उसमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आपको लेना चाहिए, एंड्रॉयड, विंडोज़ या एप्पल। तो इस तरीके से आप लोग पूरा रिसर्च करते हो पहले। लेकिन वो रिसर्च करने के लिए आप क्या देखते हो कि उस फील्ड से रिलेटेड नॉलेज किसके पास है और कौन आपको मिसगाइड नहीं करेगा, कौन आपको सही सलाह देगा। तो ऐसे केसेस में आप क्या करते हो, अपने फैमिली एंड फ्रेंड सर्कल में कुछ ऐसे लोगों को ढूंढते हो और उनसे पूछते हो फीडबैक कि यार मुझे ये मोबाइल लेना है, मुझे ये लैपटॉप लेना है, ठीक रहेगा नहीं रहेगा। तो वो बोलता है कि हाँ ठीक रहेगा, या फिर वो बोल सकता है कि यार ये मत ले, नया लैपटॉप आया है, कम बजट है, अच्छे टेक्निकल स्पेसिफिकेशन से वो वाला खरीद। तो आप क्या करते हो, उस पर आपका ट्रस्ट होता है, उस पर आपका भरोसा होता है और वो जहाँ पे आपको गाइड करता है उस दिशा में जाके आप अपना डिसीजन लेके वो प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदते हो। तो सिमिलरली मैनेजमेंट और एंटिटी, ये दो लोग क्या, मैनेजमेंट जो होता है वो बिजनेस चलाता है और जो एक्सटर्नल यूजर्स होते हैं उनके दिमाग में कॉन्फिडेंस नहीं होता कि मैनेजमेंट हमें सही इन्फॉर्मेशन देगी या नहीं देगी। तो एंटिटी, आप यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या करते हैं, एक न्यूट्रल थर्ड पार्टी को ढूंढते हैं जि, जिसको बिजनेस के बारे में भी जानकारी हो और जिसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के भी बारे में जानकारी हो। तो वो व्यक्ति होता है Chartered Accountant, ठीक है। और वो Chartered Accountant से फिर उसकी कंसल्टेंसी लेते हैं कि भाई आप एक काम करो, हमारे बिहाफ पे सारे के सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को चेक करो और हमें एक अपना Audit रिपोर्ट में अपना ओपिनियन दो। आपके ओपिनियन के बेस के ऊपर और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के ऊपर फिर हम अपना इकोनॉमिक डिसीजन फाइनलाइज करेंगे। तो इस तरीके से रियल दुनिया में काम होता है। <clears throat> तो इसे कहते हैं एनहांसिंग कॉन्फिडेंस थ्रू Audit. आपको कोई भी डिसीजन लेने से पहले कॉन्फिडेंस नहीं होता है, तो आप क्या करते हो, माँ से पूछोगे, अपने बाबा से पूछोगे, अपने भाई बहनों से पूछोगे, फिर जाके अपना डिसीजन फाइनल करोगे। तो सिमिलरली यहाँ पे भी होता है। पॉइंट नंबर वन क्या होता है, expressing expression of opinion by auditor. Enhancing the degree of confidence is achieved by the expression of opinion by the auditor on whether the financial statements are prepared in all material respects in accordance with an applicable financial reporting framework. अब जैसे हम कोई साधारण लोग होते हैं, अब हम तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी की पढ़ाई करते हैं तो हमें इस फील्ड के बारे में जानकारी है, ठीक है। अब जो नॉर्मल लोग हैं, जो किसी डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे हैं या फिर कोई लॉयर की लॉयर यानी लीगल Law की पढ़ाई करता है, कोई इंजीनियरिंग की पढ़ाई करता है, तो उन्हें अकाउंटिंग और इस इन इस चीज़ों का नॉलेज नहीं होता है। तो उनके दिमाग में क्या होता है, यार समझ में नहीं आ रहा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होते हैं, इंड एस क्या होते हैं, कौन सा कंप्लायंस करना है, Income Tax कैसा लगता है, GST कैसे काम करता है।
तो उनके दिमाग में क्या होता है, कॉन्फिडेंस नहीं होता इकोनॉमिक डिसीजन लेने से पहले। आईटीआर फाइल करने से पहले भी ये जनरल लोग हमें जो प्रोफेशनल होते हैं उस फील्ड के उनको कंसल्ट करते हैं। हमारी तबीयत खराब होती है तो हम किसके पास जाते हैं, डॉक्टर के पास। क्यों? उनसे सलाह लेते हैं, उनसे दवाई लेते हैं और अपनी तबीयत को ठीक करते हैं। सिमिलरली यहाँ पे ऑडिटर का काम होता है। एक ऑडिटर क्या करता है, enhancing of degree of confidence is achieved by the expression of opinion by the auditor. यानी सब लोगों को भरोसा हो जाता है कि हाँ यार ऑडिटर ने बोला है ना तो सब कुछ ठीक ठाक होगा, लेकिन इसकी गारंटी नहीं होती, लेकिन वो एक कॉन्फिडेंस जनरेट होता है। Auditor on whether the financial statements are prepared in all material respects in accordance with an applicable financial reporting framework. तो ऑडिटर का जब एक्सप्रेशन, ऑडिटर जब अपना Audit रिपोर्ट देता है तब सबका कॉन्फिडेंस उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे बढ़ जाता है। Point number B, applicable financial reporting framework. Applicable financial reporting framework means a framework adopted in the preparation and presentation of financial statements that is acceptable in view of the nature of the entity and the objective of financial statements or that is required by law or regulation. अब ये एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क मतलब क्या? सबसे पहले तो आप अपने एंटिटी का नेचर और लीगल स्टेटस पता करिए कि वो कमर्शियल एक्टिविटी करती है या नॉन कमर्शियल एक्टिविटी करती है। फिर आप ये पता करिए कि उसका लीगल स्टेटस क्या है, क्या वो सोल प्रोप्राइटरशिप है, क्या वो पार्टनरशिप फर्म है, क्या वो कंपनी है, क्या वो एलएलपी है, क्या वो एनजीओ है, ट्रस्ट है, सोसाइटी है, एओपी है, बीओआई है। फिर इन दोनों पैरामीटर्स को जब आप फाइनलाइज करोगे तब आपको पता चलेगा कि अगर आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी चलाते हो और आप कमर्शियल एक्टिविटीज़ करते हो तो आपको कंपनीज एक्ट 2013 एप्लीकेबल रहेगा, आपको Income Tax एक्ट एप्लीकेबल रहेगा, आपको GST एप्लीकेबल रहेगा, आपको जो भी एनवायरमेंटल लॉज है, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो तो फैक्ट्री एक्ट, लेबर लॉज, ये सारी चीज़ें एप्लीकेबल रहेगी। अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में डालते हो तो आपको आईजीएसटी लगेगा। अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो तो भी आपको आईजीएसटी और इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगने वाली है। तो ये सारी चीज़ें धीरे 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 अनलॉक होते जाती है। जैसे जैसे आप अपने एंटिटी और बिजनेस एनवायरनमेंट को जानने लगते हो वैसे वैसे आपको पता चलता है कि आपको कौन से कौन से laws, rules and regulations applicable है। फिर आपको पता चलेगा कि जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं उनकी अकाउंटिंग करनी पड़ती है। तो कंपनीज एक्ट के साथ GST act, companies act, GST, income tax, import export, labour laws, उसके बाद में एनवायरमेंटल लॉज। फिर आपको पता चला कि अकाउंटिंग में डबल एंट्री सिस्टम होती है, वो फॉलो करनी है। मर्केंटाइल यानी accrual basis, mercantile accrual basis system follow करनी है। फिर आपको पता चलेगा कि मैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हूँ तो मुझे इंड एस फॉलो करने हैं। फिर आपको पता चलेगा कि मुझे शेड्यूल 3 फॉलो करना है। तो ये हो गया आपका एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, है ना।
तो इसी की बात यहाँ पे की जाती है। और एग्जाम्पल में भी हम लोगों ने अभी जो डिस्कस किया है वही बात इसने यहाँ पे बताई है। Schedule 3 of companies act 2013। For example, in case of companies in India, financial reporting framework is provided under schedule 3 of the companies act 2013। यानी जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जैसे जो आप अकाउंटिंग करोगे उसको कौन से laws, rules and regulations applicable रहने वाले हैं, उसे कहा जाता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। फिर पॉइंट नंबर 3 पे हम लोग आते हैं। अब हमारा फाउंडेशन और बेसिक्स और फाउंडेशन दोनों एकदम क्लियर हो गया है। अब हम लोग देखेंगे कि Audit में क्या इंक्लूड होता है, what is included in Audit. तो पॉइंट नंबर ए देखो, coverage of all aspects of entity. अब इसमें क्या है, Audit of financial statements should be organized adequately to cover all aspects of the entity relevant to the financial statements being audited. जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात करते हैं तो क्या कहना है इनका, वो पहले आप समझ लो। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कौन सी चीज़ें आती है मुझे ये बताओ आप सबसे पहले तो। ये देखो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के सबसे पहले मैं एक बार रिवाइज करा देता हूँ। एक होता है ट्रांजैक्शन, उसमें दो कैटेगरीज है, economic transaction, non economic transaction. Economic transaction में करेंसी यूज होती है, नॉन इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन में करेंसी यूज नहीं होती है। ये बेसिक्स हमें पता चल गए। इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन दो प्रकार के होते हैं, कमर्शियल, नॉन कमर्शियल। कमर्शियल का मोटिव होता है profit, wealth maximisation. Non commercial का मोटिव होता है नॉन प्रॉफिट, सोशल वर्क और चैरिटी। तो ये बेसिक चीज़ हमें पता चल गई। अब as an accountant, as an entity, as an organisation हमें केवल और केवल इन करेंसी वाले ट्रांजैक्शंस की अकाउंटिंग करनी है, क्योंकि उसे हम मेजर कर सकते हैं in terms of value, that is monetary value, and in terms of goods and services. ये बेसिक चीज़ मुझे पता चल गई। अब यहाँ पे ये लोग क्या कहते हैं, this category of transactions generates financial information. ठीक है भैया, ये भी मुझे पता चल गया। फिर मैंने क्या देखा कि एक एग्जाम्पल देखा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस का। उसमें क्या होता है, मेरे पास होता है एक सेलर भाव, एक होता है बायर भाव। सेलर भाव क्या कहता है कि सेलर भाव और बायर भाव के बीच में एक एक्सचेंज ऑफ वैल्यू होता है। ये जो बायर भाव है सेलर भाव को देता है पैसा, पैसा मिलने के बाद सेलर भाव क्या रिलीज करता है, उसको गुड्स एंड सर्विसेज देता है। इसका मतलब क्या हुआ, exchange of value in terms of money and goods and services. ये ट्रांजैक्शन में लेन देन होता है और इसी को हम कहते हैं inflow and outflow of economic resources. ये हमें ट्रांजैक्शन के बारे में बेसिक चीज़ पता चल गई। अब ये जो सेलर भाव और बायर भाव के बीच में ट्रांजैक्शन होता है, इकोनॉमिक इनफ्लो एंड आउटफ्लो होता है, इस इकोनॉमिक इनफ्लो एंड आउटफ्लो के चार पॉसिबल आउटकम हो सकते हैं। एक ट्रांजैक्शन से या तो आपका इनकम जनरेट होगा, या तो आपके एक्सपेंसेस होंगे, या तो आपका एसेट क्रिएट होगा, या तो आपकी लाइबिलिटीज क्रिएट होगी। अब एज एन अकाउंटेंट हमें एक चीज़ पता है कि जहाँ पे भी करेंसी यूज़ होती है, जहाँ पे भी ट्रांजैक्शन होता है, उसकी डबल एंट्री सिस्टम अकाउंटिंग से, अ, डबल एंट्री सिस्टम से हमें अकाउंटिंग करनी होती है। तो हम क्या करते हैं, हम इन ट्रांजैक्शंस को इनकम, एक्सपेंस, असेट, लाइबिलिटी जो हमने क्लासीफाई करके रखे हैं, इन ट्रांजैक्शंस को हम सबसे पहले प्रोसीजर ऑफ अकाउंटिंग से पास करते हैं। और सबसे पहले हम क्या करते हैं, ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करो, फिर उसको रिकॉर्ड करो और फिर उसको क्लासीफाई करो। तो इस तरीके से हमने ट्रांजैक्शंस को इनकम, एक्सपेंस, असेट, लाइबिलिटी इन चार कैटेगरीज में क्लासीफाई करके रख दिया। इन पहले तीन स्टेप्स को हम कहते हैं बुक कीपिंग। समझ गए आप लोग? बुक कीपिंग के बाद स्टेप नंबर चार में हम करते हैं अकाउंटिंग। अकाउंटिंग में हम क्या करते हैं, समराइजिंग। दैट मीन्स हम जर्नल एंट्री बनाते हैं, लेजर पोस्टिंग करते हैं, ट्रायल बैलेंस करते हैं और फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बनाते हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में हम P and L, balance sheet, schedules, notes to accounts, cash flow statement, इन सारी चीज़ों को प्रिपेयर करते हैं। फिर उसके बाद आता है हमारा एक्सटेंडेड फंक्शन ऑफ अकाउंटिंग, जिसमें हम एनालाइज करते हैं फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को, रिजल्ट इंटरप्रेट करते हैं और हम कम्युनिकेट करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को to intended users of financial information. तो ये बात आपको फिर से याद दिलाने का क्या ज़रूरत थी, ताकि आपकी आंखों के सामने जो पूरा का पूरा पिक्चर है स्कोप ऑफ Audit का, वो पूरा का पूरा पिक्चर आपके सामने फिर से क्रिएट हो जाए। Coverage of all aspects of entity. तो मैंने आपको वो पूरे के पूरे एस्पेक्ट्स दिखाए, किस प्रकार के ट्रांजैक्शन होते हैं, इकोनॉमिक इनफ्लो एंड आउटफ्लो होता है, ये भी एक एस्पेक्ट है एंटिटी का। <clears throat> उसके बाद में ट्रांजैक्शन के चार पॉसिबल आउटकम होते हैं, इनकम, एक्सपेंस, असेट, लाइबिलिटी। तो ये भी एस्पेक्ट रिलेटेड टू एंटिटी है, aspect related to financial statements है। अब मैं आपको फिर से एक बार आप आपने आंखों के सामने एक जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट लाओ, लेके आओ। Profit and loss account, debit side, credit side. Debit side में हम एक्सपेंसेस लिखते हैं, क्रेडिट साइड में हम इनकम लिखते हैं। बैलेंस शीट में हम क्या लिखते हैं, लायबिलिटी एंड असेट। लायबिलिटी में सारे के सारे क्रेडिट बैलेंसेस होते हैं, असेट साइड में सारे के सारे डेबिट बैलेंसेस होते हैं। ये बेसिक चीज़ आपको पता चल गई। तो एक ऑडिटर को जब कोई भी एंटिटी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करती है तो उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जितनी भी अमाउंट्स लिखी है वो तो ऑडिटर को चेक करनी ही है, लेकिन उसके अलावा ऑडिटर को बुक्स ऑफ Accounts में जाके जो सोर्स डॉक्यूमेंट्स, जो सेल, परचेस, एक्सपेंसेस, इन सारे से रिलेटेड सोर्स डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको भी चेक करना पड़ता है, ताकि ऑडिटर ये इंश्योर कर सके कि जितने डॉक्यूमेंट्स हमारे पास है उतने सारे के सारे ट्रांजैक्शंस आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट हुए हैं, कोई भी ट्रांजैक्शन छूटा नहीं है, कोई भी ट्रांजैक्शन ओमिट नहीं हुआ है। यानी ऐसा करके आप इंश्योर करते हो कि सारे के सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस कंप्लीट बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट हुए हैं। This means Completeness of your financial data. फिर हम लोग क्या इंश्योर करते हैं? एक्यूरेसी, कि जिस डॉक्यूमेंट में दस हज़ार लिखे वो दस हज़ार रुपये ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट हुए, दस हज़ार की जगह पाँच हज़ार नहीं हुए, पाँच दस हज़ार की जगह पंद्रह हज़ार नहीं हुए। जितनी एग्जैक्ट अमाउंट है हमारे सोर्स डॉक्यूमेंट में उतनी एग्जैक्ट अमाउंट हमारी रिफ्लेक्ट हुई है। तो कंप्लीटनेस देख लिया और ये हमारा एक्यूरेसी हो गया। एक्यूरेसी में हम अरिथमेटिकल एक्यूरेसी देखते हैं और क्या देखते हैं? क्लासिफिकेशन की एक्यूरेसी, यानी कैसा, इनकम का आइटम इनकम में ही दिखना चाहिए, एक्सपेंस का आइटम एक्सपेंस में ही दिखना चाहिए, इनकम का आइटम एक्सपेंस में और एक्सपेंस का आइटम इनकम में नहीं दिखना चाहिए, ठीक है, यानी क्रॉस नहीं होना चाहिए। एसेट एसेट साइड में ही दिखना चाहिए, लाइबिलिटी का क्लासिफिकेशन प्रॉपर लाइबिलिटीज में ही होना चाहिए। एसेट का क्लासिफिकेशन लाइबिलिटी में और लाइबिलिटी का क्लासिफिकेशन एसेट में दिखाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। ये हम दो लेवल पे एक्यूरेसी चेक करते हैं। उसके बाद में हम क्या चेक करते हैं? रिलेवेंस। इसका मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमारा फाइनेंशियल ईयर है <clears throat> एक अप्रैल 2023 से लेकर 31 मार्च 2024 तक, तो रिलेवेंट इंफॉर्मेशन यानी 1 अप्रैल 2023 से लेकर 31 मार्च 2024 तक जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हुए हैं वो रिलेवेंट इंफॉर्मेशन हमने पी एंड एल और बैलेंस शीट में दिखाई है। तो <clears throat> Audit में coverage of all aspects of entity से, एंटिटी का मतलब होता है इनकम, एक्सपेंस, असेट, लायबिलिटी, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ये चार चीज़ें होती है। उसके बाद आपके टैक्सेशन, आपके लीगल कंप्लायंस, आपके जो भी चीज़ें होंगी सारी की सारी स्टैट्यूट्स, लॉज, रेगुलेशंस, इनसे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होगी वो सारी चीज़ें आप लोग देखने वाले हो। इनकम, एक्सपेंस, असेट, लायबिलिटी, इनमें कहाँ पे कहाँ पे आपका स्टैंडर्ड, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लगता है, कहाँ पे इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लगता है, कहाँ पे आईएफआरएस लगता है, कहाँ पे कौन सी चीज़ें अप्लाई होती है, कहाँ पे शेड्यूल थ्री अप्लाई करना है, कहाँ पे अप्लाई नहीं करना है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। दैट मीन्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड कंप्लीट एस्पेक्ट आपको Audit में कवर करना है। ये हो गया आपके पहले पॉइंट का एक्सप्लेनेशन। अब हम लोग आते हैं पॉइंट नंबर बी के ऊपर। पॉइंट नंबर बी का हेडिंग क्या दिख रहा है आपको वहां पे? Reliability and sufficiency of financial information. तो अभी रिलायबिलिटी जो मैं हम लोगों ने डिस्कस किया ना कि जितने हमारे पास सोर्स डॉक्यूमेंट्स हैं ट्रांजैक्शन के, वो सारे के सारे हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट होने चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोगों ने तीन एस्पेक्ट्स देखे। पहला completeness of financial information, accuracy of financial information and तीसरा क्या था, ठीक है, याद आने के बाद मैं आपको बताता हूं, ठीक है, relevance, completeness, accuracy and relevance, इन तीन एस्पेक्ट्स को हमने यहाँ पे पॉइंट नंबर ए में कवर किया था। फिर reliability and sufficiency of financial information. अब ये ऑडिटर के पर्सपेक्टिव से हम बात करते हैं, जो अमाउंट इनकम साइड में मुझे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखती है, क्या वो रिलायबल है और क्या उससे related sufficient appropriate audit evidence मुझे मिलते हैं या नहीं। फॉर एग्जाम्पल, इनकम साइड में अगर मुझे 15 लाख रुपए दिखते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में। इसका मतलब क्या हुआ कि जो प्रॉपर, जो हमारी एंटिटी है उसने पूरे साल भर में 15 लाख का रेवेन्यू जनरेट किया। अब मैं क्या करूंगा एज एन ऑडिटर, उस अमाउंट की रिलायबिलिटी चेक करने के लिए मैं उसके सोर्स डॉक्यूमेंट्स मांगूंगा। तो वो क्या कहेगा कि एक ही डॉक्यूमेंट नहीं होगा 15 लाख रुपए का, 15 लाख रुपए में बहुत सारे छोटे छोटे ट्रांजैक्शन होंगे, कभी 2000 का सेल, कभी 10,000 का सेल, इस तरीके से ट्रांजैक्शन होंगे। तो मैं क्या कहूँगा उसके अकाउंटिंग, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट को, जो आपके 15 लाख रुपए रिफ्लेक्ट होते हैं उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स मुझे आप लाके दो और मैं उसका वाउचिंग करके चेक करना चाहता हूँ। तो ये हो गई आपकी रिलायबिलिटी चेक करना, ठीक है। फिर सफिशिएंसी मीन्स what, कि आपको वो डॉक्यूमेंट्स दे पाते हैं या नहीं दे पाते, कि कोई एक्सक्यूज देता है कि इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन का डॉक्यूमेंट था लेकिन अब नहीं दिख रहा है, गुम हो गया, तो ये एक्सक्यूजेस चलने वाले हैं क्या? नहीं। तो इस तरीके की बेसिक चीज़ें हमें यहाँ पे ध्यान में रखनी होती है। तो पॉइंट नंबर बी जो है हमारा reliability and sufficiency of financial information, उसमें हम लोग पॉइंट नंबर 1 क्या देखने वाले हैं, study and assessment of accounting system. तो अकाउंटिंग सिस्टम का मैंने आपके आंखों के सामने पूरा का पूरा पिक्चर रख, रख दिया था। सबसे पहले आपकी सिस्टम में आइडेंट-, ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। फिर आपके अकाउंटिंग सिस्टम में उन ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने की, यानी सोर्स डॉक्यूमेंट, यानी बिलिंग करने की कैपेसिटी होनी चाहिए, एबिलिटी होनी चाहिए। फिर ट्रांजैक्शंस को asset income expense asset liability में क्लासिफाई करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए। इस तरीके से हम लोगों ने जो 7 स्टेप्स ऑफ अकाउंटिंग देखे थे, जो 3 सेगमेंट्स में क्लासिफाई होते हैं, यानी कोई भी अकाउंटिंग सिस्टम में आपकी बुक कीपिंग प्रॉपरली होनी चाहिए, आपकी अकाउंटिंग प्रॉपरली होनी चाहिए, और जो आपके एक्सटेंडेड फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग है वो भी प्रॉपरली फंक्शन करते रहने चाहिए, वो हमेशा फंक्शन करते रहने चाहिए। जब आपका फाइनेंशियल ईयर में 12 महीने होते हैं तो आपकी जो अकाउंटिंग सिस्टम है वो 12 महीने 365 डेज काम करनी चाहिए। ये मतलब होता है उस सेंटेंस का, ठीक है मेरे प्यारे Future Chartered Accountants। आ जाओ वापस। Study and assessment of accounting system. तो एज एन ऑडिटर अगर आपको अकाउंटिंग सिस्टम का नॉलेज नहीं है तो आप इस पॉइंट को फुलफिल नहीं कर पाओगे। तो आपकी अकाउंटिंग सिस्टम चेक कैसे करोगे? The auditor should be reasonably satisfied that information contained in the underlying accounting records and other source data like bills, vouchers, documents, etc. is reliable and sufficient basis for preparation of financial statements. तो जब आप स्टडी एंड असेसमेंट करोगे अकाउंटिंग सिस्टम का, तो उसमें आप क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखने वाले हो। सबसे पहले तो आप इनकी अकाउंटिंग, किसी भी एंटिटी के अकाउंटिंग सिस्टम में proper book keeping, accounting and extended functions of accounting, ऐसे तीन सेगमेंट्स में कुल मिलाकर सेवन स्टेप्स फॉलो होती है या नहीं ये चेक करोगे। फिर आप क्या देखोगे, एंटिटी कौन सा अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करती है, क्या वो मैन्युअली रिकॉर्ड करती है या फिर वो किसी इलेक्ट्रॉनिक सॉफ्टवेयर का यूज़ करती है। <clears throat> ठीक है, फिर आप क्या देखोगे, आप अगर थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद Audit करने जाते हो तो एंटिटी का अकाउंटिंग सिस्टम तो फंक्शनल रहेगा ना, तो पास्ट रिकॉर्ड में आप क्या करोगे, उसको चेक करने के लिए, उसकी रिलायबिलिटी असेसमेंट करने के लिए आप क्या करोगे कि आप अकाउंटेंट को बोलोगे कि भाई मेरे सामने एक एंट्री पास करके बताओ, है ना। तो आपको क्या पता चल जाएगा कि वो अकाउंटेंट को एंट्री करना आता है या नहीं, या उनकी सिस्टम काम कर रही है या नहीं। तो पास्ट हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का जजमेंट लेने के लिए आप क्या कहोगे कि भाई करंट पीरियड में मुझे सैंपल बेसिस पे दो चार ट्रांजैक्शन आपके कैसे अकाउंटिंग होती है वो बता दो, यानी मुझे एक बात पता चल जाएगी कि आप कंसिस्टेंटली ये सारी चीज़ें फॉलो करते हो या नहीं करते हो। आप करंट ईयर में किस तरीके से अकाउंटिंग करते हो, मैं ये अज्यूम करके चलता हूँ कि पिछले साल भी आपने इसी तरीके से अकाउंटिंग की होगी। तो यहाँ से आपका जो कंसिस्टेंसी अकाउंटिंग पॉलिसी वाला जो है ना, कंसिस्टेंट अकाउंटिंग पॉलिसीज वाला, ये पॉइंट भी आप फुलफिल करते हो। तो बेसिकली आप study and assessment of accounting system, यानी आइडेंटिफिकेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से लेके representation of that financial transaction into financial statements, end to end आप पूरी की पूरी अकाउंटिंग सिस्टम उनकी देखोगे कि किस तरीके से काम करते हो, उसके रिलेटेड Audit एविडेंस जनरेट करोगे और उसके बेसिस के ऊपर आप अपना Audit ओपिनियन बनाओगे कि इनकी अकाउंटिंग सिस्टम प्रॉपरली फंक्शन कर रही है या नहीं कर रही है। जब आप अपने अकाउंट, जब आप एंटिटी की अकाउंटिंग सिस्टम का स्टडी करोगे तब आपको एक प्रकार का कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ, क्या मैं इस अकाउंटिंग सिस्टम से जो फाइनेंशियल डेटा जनरेट होता है उस पर रिलाय कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ। ठीक है, ये डिसीजन आप ले पाओगे। फिर जैसे हम लोगों ने अकाउंटिंग सिस्टम का स्टडी किया, उसी प्रकार से हम लोग इंटरनल कंट्रोल्स का भी स्टडी करेंगे। The auditor makes a judgment of reliability and sufficiency of financial information by making a study and assessment of accounting systems and internal controls and by carrying out appropriate test, enquiries and procedures. अब ये internal controls means what? कि इनके अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में हायरार्की क्या है, ऑफिसर कौन है, middle level high level officer कौन है, मिडल लेवल ऑफिसर कौन है और एम्प्लॉय कौन है, किसके पास कौन से डॉक्यूमेंट्स को साइन करने की अथॉरिटी है, है ना। उसके बाद आप क्या देखोगे, internal controls relating to inventory, internal controls relating to fixed assets, internal controls relating to high value and high risk items. अगर ऐसा इनके पास कुछ है तो उनसे रिलेटेड आप इंटरनल कंट्रोल्स जानने की कोशिश करोगे। आप क्या जानोगे इन, इनके बारे में कि ये ट्रांस, ये इन्वेंट्री प्रोक्योर कैसे करते हैं, इन्वेंट्री प्रोक्योर होने के बाद पैसा रिलीज कब होता है, क्या गुड्स रिसीव होने के बाद पैसा मिलता है या एडवांस में पैसा दे देते हैं, एडवांस में अगर पैसा देते हैं तो कौन सा ऑफिसर साइन करता है, एडवांस में पैसा देने के बाद कितने लोगों ने आपको सही में इन्वेंट्री दी, कितने लोगों ने आपका पैसा डुबा दिया, फिर इन्वेंट्री आपको रिसीव होने के बाद आप उसे कहाँ पे स्टोर करते हो, यानी वेयर हाउसिंग भी आप देखोगे, फिर वेयर हाउसिंग से आपके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तक इन्वेंट्री किस तरीके से पहुंचती है वो देखोगे। फिर आप देखोगे कि पूरे साल में और इनके पिछले दो तीन साल में कितनी इन्वेंट्री चोरी हुई है, यानी थेफ्ट, यानी सिक्योरिटी ऑफ इन्वेंट्री, इसके बारे में आप जानोगे। तो ये बेसिक चीज़ें जो हो गई, यानी उसका सेफ गार्डिंग की चीज़ें जो हो गई, उसकी स्टोरेज की चीज़ें जो हो गई, ये हो गया आपका internal control system. Authorization, use of inventory, storage of inventory, issuance of inventory, उसके बाद में उसका सेफ गार्डिंग, क्या इन्वेंट्री का इंश्योरेंस है या नहीं है, ये सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें आप इंटरनल कंट्रोल्स में चेक करोगे। सिमिलरली जो भी इनके फिक्स्ड एसेट होते हैं, वो फिक्स्ड एसेट उसका ओरिजिनल बिल आप देखोगे, उसकी ओरिजिनल वैल्यू क्या थी। फिर आप देखोगे कि कंपनी, जिस कंपनी ने वो मशीनरी बनाई है उसने इसका यूजफुल लाइफ कितना प्रेडिक्ट किया है, आपकी जो एंटिटी है उसने उस मशीनरी का यूजफुल लाइफ कितना प्रेडिक्ट किया है, क्या दोनों में वेरायंस है या नहीं, यानी कंपनी अलग बता रही है और ऑर्गेनाइजेशन अलग बता रही है। फॉर एग्जाम्पल, जिस कंपनी ने वो पर्टिकुलर मशीन बनाई है वो कहती है कि दस साल चलेगी, अब एंटिटी कहती है कि पंद्रह साल चलेगी। तो ये जो पाँच साल का डिफरेंस है, ये डिफरेंस जस्टिफाई करने के लिए मैनेजमेंट या एंटिटी के पास कोई कागज़ है, कोई एक्सटर्नल सर्वे है, किसी एक्सपर्ट से उन्होंने ओपिनियन लिया है या ऐसे ही बोल दिया, ये सारी चीज़ें आप देखोगे। फिर आप देखोगे कि डेप्रिसिएशन कैसे चार्ज होता है, है ना, स्ट्रेट लाइन मेथड है या रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड है, मशीनरी की रेगुलर सर्विसिंग होती है या नहीं होती है, उस मशीनरी के पास, उस मशीनरी पे कौन काम करता है, क्या वो मशीनरी कोई और भी यूज़ करता है, सबलेट हुई है। तो ये बहुत सारी चीज़ें होती है जो आप इंटरनल कंट्रोल्स में चेक करने वाले हो, ठीक है। तो स्कोप में आपके सारे के सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड एस्पेक्ट्स आ गए। Study of study and assessment of accounting system, study and assessment of internal controls. अब हम बात करते हैं टेस्ट, इंक्वायरीज एंड प्रोसीजर्स के बारे में। तो टेस्ट में हम क्या करते हैं, these are specific audit techniques used to examine financial records and transactions. Test can include substantive test such as verifying account balances and compliance test, test such as checking adherence to internal controls. तो ये checking adherence to internal control वाला एग्जांपल मैंने अभी बताया इन्वेंट्री और फिक्स्ड असेट से रिलेटेड। और ये verifying account balance means what कि आपके आपके बुक्स ऑफ Accounts में, आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो डेटर और क्रेडिटर की अमाउंट दिखती है, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया हुआ दिख रहा है, आप क्या कर सकते हो, सिंपली एक कॉल करोगे उस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में या फिर उस डेटर और क्रेडिटर को इन्फॉर्मेशन आप, आपको कहाँ से मिलेगी कॉलिंग की? ऑर्गेनाइजेशन से। आप उनसे फ़ोन नंबर मांगोगे और एक्सटर्नल कंफर्मेशन करोगे, तो इसे कहा जाता है टेस्ट। तो जितने भी अमाउंट आपको आपके P and L balance sheet में दिखती है regarding income, expense, asset, liability, आप उसका टेस्ट बेसिस पर चेकिंग करोगे, ठीक है। <coughs> तो ये जो टेस्ट है इसको हम कहते हैं एक specific audit technique used to examine financial records and transaction. तो अगर आपको किसी ने पूछा कि Audit में टेस्ट क्या होता है, तो आप ये वन लाइन आंसर उसे दे सकते हो, ठीक है। और उनके एग्जाम्पल अगर आपको बताना चाहे तो आप एग्जाम्पल क्या कहोगे? सब्सटैंटिव टेस्ट होते हैं और कंप्लायंस टेस्ट होते हैं। ये दो बातें हमें टेस्ट के बारे में यहाँ पे पता चल गई। फिर हमारी आती है enquiry. This involves seeking information from knowledgeable persons within or outside the entity. Enquiries can be formal, informal and are used to gather audit evidence, clarify issues or, or corroborate other information. तो सबसे पहली जो लाइन है इसमें इंक्वायरी की, वो क्या कहती है? This involves seeking information from knowledgeable persons within or outside the entity. अब सबसे मेन बात, जब हमने क्या देखा था कि ऑडिटर जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन के बाहर का आदमी है, है ना। ऑर्गेनाइजेशन के अंदर के आदमी कौन होते हैं? ओनर एंड मैनेजमेंट, जो सारे के सारे डिसीजंस लेते हैं। तो ऑडिटर जो है वो फुल्ली डिपेंडेंट होता है मैनेजमेंट के ऊपर कि वो उसे प्रॉपर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे टू कंडक्ट द Audit. अब यहाँ पे क्या होता है, और इसीलिए ये जो इंक्वायरी है ये टूल एक ऑडिटर के पास होना ज़रूरी है। इंक्वायरी वाली जो स्किल है वो एक ऑडिटर को एक्वायर करना बहुत ज़रूरी है। इंक्वायरी एक पर्टिकुलर कम्युनिकेशन स्किल है। इंक्वायरी में हम लोग करते क्या है? This involves seeking information from knowledgeable persons within और आउटसाइड द एंटिटी। तो हम लोग एंटिटी और एंटिटी के बाहर के जो भी सप्लायर वगैरह होंगे बट रिलेटेड टू एंटिटी, उनसे हम बात करते हैं और उस ऑर्गेनाइजेशन का बिजनेस एनवायरनमेंट समझने की कोशिश करते हैं, उसके बारे में फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन निकालने की कोशिश करते हैं। और ये जो इंक्वायरी होती है ये स्वरूप लेता है हमारे Audit एविडेंस का। Audit एविडेंस क्या-क्या हमें हेल्प करता है? Audit एविडेंस हमें हेल्प करता है to clarify the issues, to corroborate other information. ठीक है, ये बेसिक चीज हो गई इंक्वायरी से रिलेटेड। अब हमारा तीसरा है procedures. These are systematic steps और actions taken by auditors to obtain sufficient and appropriate audit evidence. अब ये जो प्रोसीजर्स है इसमें टेस्ट और इंक्वायरी दोनों इंक्लूड होती है। प्रोसीजर का मतलब क्या हुआ? सिस्टमैटिक स्टेप्स और actions taken by auditor to obtain sufficient and appropriate audit evidence. Ultimately क्या होता है, जो Audit का पर्पस है to express an opinion on the financial statements, ये हम कब कर पाएंगे एज एन ऑडिटर? जब हमारे पास sufficient and appropriate audit evidence होगा। जो Audit एविडेंस हमारे सामने दिखेगा, जो इंफॉर्मेशन हमारे सामने है, उस इंफॉर्मेशन को बेस बना के हम अपना Audit रिपोर्ट में ओपिनियन देते हैं। Procedures can include inspection, observation, confirmation, recalculation, reperformance and analytical procedures. तो यहाँ पे कितनी बातें हमें दिखा दी Audit प्रोसीजर्स में। हम Audit प्रोसीजर में इंस्पेक्शन कर सकते हैं, Audit प्रोसीजर में ऑब्जर्वेशन हो सकता है, कंफर्मेशन हो सकता है, रिकैलकुलेशन हो सकता है जैसे कि डेप्रिसिएशन के बारे में हुआ, रीपरफॉर्मेंस हो सकता है जैसे कि मैंने आपको बोला कि आप अकाउंटेंट को बोल सकते हो कि भाई मेरे सामने अकाउंटिंग एंट्री पास करके बताओ, है ना। फिर आप बोलोगे एनालिटिकल प्रोसीजर्स। तो ये छह तरह की प्रोसीजर्स आपके Audit में इंक्लूड होती है और उसमें टेस्ट और इंक्वायरीज ये दोनों चीज़ें भी आ जाती है। तो कुल मिलाकर ये आठ प्रोसीजर्स आपको यहाँ पे बता दी गई है, ठीक है। तो स्कोप में हम लोगों ने अभी तक coverage of all aspects and reliability and sufficiency of financial information. तो जो Audit एविडेंस हम लोग गैदर करते हैं वो Audit एविडेंस रिलायबल होना चाहिए और सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट होना चाहिए to corroborate the financial information. Audit evidence gather करने के लिए हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं? अकाउंटिंग सिस्टम को स्टडी कर सकते हैं, उसका असेसमेंट कर सकते हैं, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को स्टडी कर सकते हैं, उसका असेसमेंट करना है और उसके बाद में हम Audit प्रोसीजर्स कर सकते हैं। उन Audit प्रोसीजर्स में test, enquiries, inspection, observation, confirmation, recalculation, reperformance and analytical procedures, ये सारी की सारी प्रोसीजर्स हम लोग कंडक्ट करते हैं ताकि हम लोग obtain sufficient and appropriate audit evidence ये कर सके। Audit एविडेंस मिलने के बाद हम अपना ओपिनियन फॉर्म करने की पोजीशन में आते हैं। Without audit opinion, without audit evidence अगर कोई ऑडिटर ओपिनियन देता है सो दैट मीन्स व्हाट कि वो इंडिपेंडेंट ओपिनियन नहीं है, वहां पे ऑडिटर का इंडिपेंडेंस कॉम्प्रोमाइज हो गया है, किसी ने ऑडिटर को इन्फ्लुएंस किया है, है ना। ये सारी चीजें आपकी आती है। अब पॉइंट नंबर आखिरी, पॉइंट नंबर सी जो है वो हमें पढ़ना है रिगार्डिंग स्कोप ऑफ Audit. उसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? Proper disclosure of financial information. तो जितनी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हमने एक साल में फाइनेंशियल ईयर में करते हैं जिनका impact income, expense, asset, liability पर होता है, उनसे रिलेटेड सारी की सारी इंफॉर्मेशन प्रॉपरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट होनी चाहिए और schedules and notes to accounts में डिस्क्लोजर्स भी प्रॉपर देने पड़ेंगे आपको। तो डिस्क्लोजर में पॉइंट नंबर वन क्या कहता है? Summarising transactions and event, that means accounting. The auditor should also decide whether the relevant information, the auditor should also decide whether relevant information is properly disclosed in the financial statements.
He should also keep in mind applicable statutory requirements in this regard. It is done by ensuring that financial statements properly summarize transactions and events recorded therein and by considering the judgments made by management in preparation of financial statements. <clears throat> Main बात यहाँ पे आपको क्या रखनी है, point number 1, summarising transactions and events. तो जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स एक फाइनेंशियल ईयर में एंटिटी कंडक्ट करती है या अचीव करती है, वो सारे के सारे properly applicable financial reporting framework के हिसाब से आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट होने चाहिए और शेड्यूल्स और नोट्स टू Accounts में आपको उसका प्रॉपर डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। Point number 2, judgments made by management. अब क्या होता है कि अकाउंटिंग करते वक्त कुछ स्पेसिफिक कुछ बातें एब्सोल्यूट होती है, यानी जिसका सोर्स डॉक्यूमेंट हमारे पास है, जिसका टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट हमारे टर्म्स एंड कंडीशंस है हमारे पास, एग्रीमेंट ऑफ एग्रीमेंट है, वो चीज़ें तो एब्सोल्यूट है, उसमें हमें कोई जजमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी बातें होती है जैसे कि डाउटफुल डेट्स है ना, कोई कॉन्टिंजेंट एसेट या कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी वाली बात होती है, तो ऐसे केसेस में हमें क्या करना पड़ता है, एस्टिमेट करना पड़ता है, फोरकास्ट करना पड़ता है। तो उसी की बात यहाँ पे होती है। तो कुछ अनसर्टनिटीज हर एक बिजनेस में होती है, उन अनसर्टनिटीज को एड्रेस करने के लिए ये जो मैनेजमेंट है ये कुछ फाइनेंशियल जजमेंट्स लेती है, यानी कुछ एस्टिमेट्स करती है। <clears throat> तो उसके बारे में पॉइंट नंबर 2 में हम लोग बात कर रहे हैं। The management responsible for preparation and presentation of financial statements makes many judgments in this process of preparing and presenting financial statements. तो दो एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए कि भाई डाउटफुल डेट्स के लिए कितनी प्रोविजन बनानी है, कोई कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है तो उसके उसके लिए कितनी प्रोविजन बनानी है, अगर कंपनी ने अपने गुड्स या सर्विसेज में कुछ वारंटी या गारंटी देखे रखी है तो उसके लिए कितनी प्रोविजन बनानी है। तो ये एस्टिमेट करना पड़ेगा ना कि कितने, अगर आप सेल करते हो कोई गुड्स को तो कितना सेल रिटर्न होता है, कितना नुकसान हमें होता है, तो वो सारी चीज़ें आपको प्रोविजन, कितना डिस्काउंट आप देने वाले हो, वो सारी प्रोविजन आपको क्रिएट करनी पड़ेगी, क्योंकि these are your experience expenses. तो ऐसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते वक्त बहुत सारे judgments relating to certain financial statement items एक मैनेजमेंट को लेने पड़ते हैं। For example, choosing appropriate accounting policies in relation to various accounting issues like choosing method of charging depreciation of fixed assets or choosing appropriate method for valuation of inventories. तो और दो एग्जाम्पल आप ऐड कर लो। एस्टिमेट कहाँ पे होगा, अकाउंट डाउटफुल डेट्स के लिए कितनी प्रोविजन बनानी है, ठीक है, गारंटी वारंटी के लिए कितनी प्रोविजन बनानी है, डिस्काउंट के लिए कितनी प्रोविजन बनानी है, कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी अगर है तो कितनी प्रोविजन खड़ी करके रखनी पड़ेगी या डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। उसके साथ साथ अगर आप डेप्रिसिएशन की बात करो फिक्स्ड असेट्स के ऊपर तो स्ट्रेट लाइन मेथड है या आपकी रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड है। एसेट की यूजफुल लाइफ कितनी है उसका भी आप एस्टिमेट करते हो, उसमें भी आप जजमेंट लेते हो। फिर आपकी आती है valuation of inventory. Valuation of inventory भी दो प्रकार की होती है। वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री का रूल क्या है हमारा, मार्केट, फेयर मार्केट वैल्यू और कॉस्ट, which ever is lower, जो भी कम होगी उस पर हम लोग इसका वैल्यूएशन करते हैं। तो फिर फेयर मार्केट वैल्यू पे हमें इन्वेंट्री अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में दिखानी है या कॉस्ट पर दिखानी है, जजमेंट है, एस्टिमेट है। तो इस तरीके से बहुत सारे जजमेंट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते वक्त एक मैनेजमेंट लेती है। तो एक ऑडिटर को क्या करना होता है कि ऑडिटर को मैनेजमेंट ने कौन से कौन से जजमेंट्स लिए हैं, कौन से कौन से अकाउंटिंग एस्टिमेट्स को फॉर्म्यूलेट किया है, उसको भी एक ऑडिटर को चेक करना होता है कि वो सही है या नहीं है, वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है, वो सर्कमस्टांसेस के हिसाब से उस समय में जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी उसके हिसाब से सही है या नहीं है। और आपके जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, फाइन अपने इंड इंड एस है, जो भी लीगल स्टैट्यूट्स है, उनके कंडीशंस को वो अकाउंटिंग एस्टिमेट्स फुलफिल करते हैं या नहीं करते, यानी उनके हिसाब से बने हैं या नहीं बने हैं, इनको भी एक ऑडिटर को क्रॉस वेरीफाई करना पड़ेगा। ठीक है। फिर पॉइंट नंबर तीन, selection and consistent application of accounting policies. The auditor evaluates selection and consistent application of accounting policies by management, whether such a selection is proper and whether chosen policy has been applied consistently on a period to period basis. अब यहाँ पे अकाउंटिंग पॉलिसी हमने क्या देखा, डेप्रिसिएशन। तो ऑडिटर क्या देखेगा, पिछले पाँच साल का एक कंपैरिजन देखेगा। अगर एक पर्टिकुलर फिक्स्ड असेट है तो वो देखेगा कि इसकी एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ पिछले पाँच साल में कंसिस्टेंट है या कोई कभी ऑर्गेनाइजेशन ने लाइफ को बढ़ाया है उसकी एस्टिमेटेड लाइफ को या घटाया है, ये एक पैरामीटर देखेगा ऑडिटर। दूसरा पैरामीटर क्या देखेगा कि कौन सी मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन यूज की है पिछले पाँच सालों में, स्ट्रेट लाइन मेथड या रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। अगर स्ट्रेट लाइन मेथड फॉलो कर रहे हैं तो पिछले पाँच सालों में वो कंसिस्टेंटली अप्लाई हुई है या नहीं हुई है। ठीक है, अगर return down value method use करते हैं तो पिछले पाँच सालों में वो रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड ही अप्लाई हुई है या नहीं हुई है। दैट मीन्स आपकी जो अकाउंटिंग पॉलिसीज है उसको आप कंसिस्टेंटली अप्लाई करते हो या नहीं करते हो, ये ऑडिटर चेक करेगा। इससे क्या पता चलता है, इससे आपकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की कंपेरेबिलिटी बढ़ती है। अगर आप एक साल में स्ट्रेट लाइन मेथड लगाओगे और दूसरे साल में रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड लगाओगे तो आपकी डेप्रिसिएशन की वैल्यू जो है वो चेंज होगी। और पिछले साल अगर आपने स्ट्रेट लाइन मेथड वाला डेप्रिसिएशन पी एंड एल अकाउंट में दिखाया है, इस साल रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड वाला डेप्रिसिएशन पी एंड एल में दिखाया है, तो अल्टीमेटली आपका जो प्रॉफिट का अमाउंट होगा उसमें वो रिफ्लेक्ट होगा और फिर पिछले साल का डेटा इस साल के डेटा से कंपेरेबल नहीं होगा। इसलिए consistent accounting policies whether in depreciation, inventory valuation और भी जितने भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के आइटम्स हैं, जैसे कि डाउटफुल डेट्स, उसके बाद में डिस्काउंट की प्रोविजन, इससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं वो आपको कंसिस्टेंटली फॉलो करने पड़ेंगे, तभी जाके आपकी जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है वो एक पीरियड की इंफॉर्मेशन दूसरे पीरियड के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से कंपेरेबल होगी। अगर आप हर बार पैरामीटर चेंज करोगे तो आपकी इंफॉर्मेशन कंपेरेबल नहीं रहेगी। Apples are compared to apples, oranges are compared to oranges, apple is not comparable to orange. ये बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल है। तो ये बात आपको पॉइंट नंबर टू और पॉइंट नंबर थ्री से पढ़ने को, सीखने को मिलती है। पॉइंट नंबर चार में ये लोग हमें क्या कहना चाहते हैं? हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। अब तक हमें ये पता चल गया कि हमारी जो समय की डंडी होती है, वो समय की डंडी मतलब क्या होता है, हमारा एक फाइनेंशियल ईयर। फाइनेंशियल ईयर हमारा कहाँ से कहाँ तक होता है? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। बारह महीने 365 डेज का हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है। इन बारह महीनों में हम जो ट्रांजैक्शंस करते हैं वो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिफ्लेक्ट होते हैं। ऑडिटर की एंट्री थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद होती है, हम स्टैट्यूटरी ऑडिटर की बात कर रहे हैं, ठीक है। उसकी एंट्री फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को Audit करने के लिए थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद होती है, दैट मींस फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद में होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑडिटर को जो भी इंफॉर्मेशन Audit करने के लिए मिलने वाली है उसका नेचर क्या है, उसका नेचर है हिस्टोरिकल नेचर। वो करंट इंफॉर्मेशन नहीं है, वो पिछले साल की इंफॉर्मेशन है। और इसीलिए यहाँ पे आपको पॉइंट नंबर चार पे दिया गया है historical financial information. Understand that financial statements of an entity are prepared on historical financial information basis. Historical financial information means information expressed in financial terms in relation to a particular entity derived primarily from that entity's accounting system about economic events occurring in the past time periods or about economic conditions or circumstances at points in time in the past. जो मैंने हिंदी में बताया वही चीज़ आपको यहाँ पे अंग्रेजी में प्रॉपर लैंग्वेज में बताई गई है। पॉइंट नंबर टू क्या कहता है? For example, when purchases and sales are reflected in financial statements of an entity, these are examples of historical financial information. यानी हमारे पी एंड एल और बैलेंस शीट में थर्टी फर्स्ट मार्च तक, एक अप्रैल 2023 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक जो भी अमाउंट हमें दिख रही है उसका नेचर कैसा है, उसका नेचर है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन वाला। These are about transactions which have occurred in the past. अभी हुए नहीं है, वो हो चुके हैं।
Since financial statements are prepared on the basis of historical financial information, it is logical that audit of financial statements is also based upon such historical financial information. Therefore, audit of financial statements is based upon historical financial information. एकदम एकदम चिल्लर बात थी ये, लेकिन बताना जरूरी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्कोप ऑफ Audit. इतनी बातें आपके स्कोप ऑफ Audit में इंक्लूड होती है। क्या सबसे पहला एग्जॉस्टिव पॉइंट है coverage of all aspects of entity, यानी एंटिटी के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जितने भी लॉज एंड रेगुलेशंस का इंपैक्ट होता है, जितने भी ट्रांजैक्शंस का इंपैक्ट होता है, वो सारे के सारे कवर किए जाते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट Audit में। उसके बाद हम आते हैं reliability and sufficiency of financial information. तो एक ऑडिटर जो है वो रिलायबिलिटी और सफिशिएंसी ऑफ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन किस तरीके से इंश्योर करता है, यानी जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन उसे दी जा रही है वो रिलायबल है या रिलायबल है या नहीं, या सफिशिएंट है या नहीं, वो कैसे डिसाइड करता है। तो उसके पास चार तर, तीन तरीके हैं। पहले अकाउंटिंग सिस्टम देखो, दूसरा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम का Audit कराओ यानी चेकिंग करो, तीसरा Audit की अलग-अलग प्रोसीजर्स को अप्लाई करो। टेस्ट इंक्वायरीज प्रोसीजर्स, टेस्ट में क्या होता है, आप सब्सटेंटिव टेस्ट कर सकते हो या कंप्लायंस टेस्ट कर सकते हो। इंक्वायरीज में क्या कर सकते हो आप, enquiries within and outside the organisation. Procedure में आप कौन सी प्रोसीजर्स फॉलो कर सकते हो, inspection, observation, confirmation, recalculation, reperformance, analytical procedures. तो इस तरीके से एक ऑडिटर अपना पूरा का पूरा Audit कवर करता है reliability and sufficiency of financial information को डिटरमाइन करने के लिए। फिर हमें पता चला point number C which is proper disclosure of financial information. तो जितना भी आपका फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है वो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट होनी चाहिए और उससे रिलेटेड फर्दर एक्सप्लेनेटरी जो मटेरियल है वो सारा का सारा आपके नोट्स टू Accounts में डिस्क्लोज होना चाहिए। तो summarising the financial transactions point number one. दूसरा जजमेंट्स मेड बाय मैनेजमेंट, उससे रिलेटेड प्रॉपर डिस्क्लोजर्स आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में होने चाहिए। जहां पर भी मैनेजमेंट ने जजमेंट लिया है, एस्टिमेट किया है, तो जो भी फिगर आपके P and L and balance sheet में मैनेजमेंट के जजमेंट या एस्टिमेट के ऊपर बेस्ड है उससे रिलेटेड नोट्स टू Accounts में आपको डिस्क्लोजर दिखना चाहिए। फिर और उस जजमेंट या एस्टिमेट का लॉजिक, उसका कैलकुलेशन भी प्रॉपरली दिखना चाहिए कि वो अमाउंट किस तरीके से अराइव की गई है। पॉइंट नंबर तीन में consistent application of accounting policies होनी चाहिए। और एक बात हमेशा आपको ध्यान में रखना है कि Audit जब भी होता है वो होता है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, ठीक है। ये बात हो गई हमारी scope of audit, what it includes, यानी Audit में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती है उससे रिलेटेड डिटेल में डिस्कशन हम लोगों का कंप्लीट होता है। ठीक है मेरे प्यारे Future Chartered Accountants, आ जाओ, अब हम लोग बात करने वाले हैं, डिस्कशन करने वाले हैं रिगार्डिंग पॉइंट नंबर 4, जो है हमारा scope of audit, what it does not include. यानी Audit में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड नहीं होती है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो Audit के स्कोप के बाहर है, ये बातें हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो उसमें सबसे पहला हम पॉइंट नंबर ए पढ़ते हैं, which is duties outside auditors competence. एक व्यक्ति का एक पर्टिकुलर कॉम्पिटेंस होता है, स्किल एबिलिटी होती है, उस स्किल और एबिलिटी और नॉलेज के बेसिस के ऊपर वो काम करता है। वैसे ही ऑडिटर के पास भी एक पर्टिकुलर नॉलेज बेस है, कुछ स्किल्स है और क्या है, एक पर्टिकुलर कॉम्पिटेंस है। तो जितना उसका नॉलेज है, स्किल है और कॉम्पिटेंस है, उतनी बातें वो परफॉर्म कर पाएगा। ऑडिटर कुछ बातें उसके कॉम्पिटेंस की बाहर की होती है, वो कौन सी बातें हैं वो हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। Auditor is not expected to perform duties. Auditor is not expected to perform duties which fall outside the domain of his competence. For example, physical condition of assets. Physical condition of certain assets like that of a sophisticated machinery cannot be determined by him. हाँ, लेकिन ऑडिटर कर क्या सकता है? ऑडिटर के पास इंजीनियरिंग का नॉलेज नहीं है, ठीक है, तो उसके लिए ऑडिटर क्या करेगा, उसके ऊपर अपना ओपिनियन नहीं देगा कि ये सही है या नहीं, वो एरोगेंस हो गया, वो फेक ओपिनियन हो गया, ठीक है। ऑडिटर के पास ऑप्शन क्या है कि ऑडिटर एक क्वालिफाइड इंजीनियर को हायर करेगा जिसको उस सोफिस्टिकेटेड मशीनरी का नॉलेज है, जो क्वालिफाइड है, जिसके पास साइन करने की अथॉरिटी है, जिसको सर्टिफिकेट इशू करने की अथॉरिटी है, जिसके पास सर्टिफिकेट इशू करने की अथॉरिटी है, उस इंजीनियर से वो कंसल्टेंसी लेगा और उस कंसल्टेंसी और सर्टिफिकेशन के बेसिस के ऊपर वो काम कर सकता है। एक ऑडिटर <clears throat> खुद किसी सोफिस्टिकेटेड मशीनरी के बारे में सर्टिफिकेशन या ओपिनियन नहीं दे सकता, वो एक्सपर्ट के ओपिनियन के ऊपर अपना रिलायंस रख सकता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, ऐसी कौन सी बात है जो ऑडिटर के कॉम्पिटेंस के बाहर है, तो वो होती है suitability of civil structure. Similarly, it is not expected from an auditor to determine the suitability and life of civil structure like that of buildings. This re-, these require different skill set which may be performed by a qualified engine, which may be performed by qualified engineers in their respective fields. तो जैसा हमने मशीनरी के बारे में बात की थी, सिमिलरली ये जो सिविल स्ट्रक्चर्स हैं इनके बारे में अगर आपको लाइफ के बारे में और इनके सूटेबिलिटी के बारे में, इनके जनरल बारे में जानकारी चाहिए होगी तो एक ऑडिटर क्या करेगा, किसी सिविल इंजीनियर या आर्किटेक्ट के पास जाएगा जिसको इसका नॉलेज है, उससे कंसल्टेंसी लेगा, उससे रिटर्न डॉक्यूमेंट्स बनवा लेगा, सर्टिफिकेशंस बनवा लेगा और उसके बेसिस के ऊपर वो अपना Audit ओपिनियन फॉर्म करेगा। लेकिन वो खुद वो सारे सर्टिफिकेशन के काम नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंसी के पढ़ाई में, हमारे Auditing की पढ़ाई में किसी भी सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई नहीं है, किसी भी मशीनरी की पढ़ाई नहीं है, इसीलिए वो नॉलेज एज एन ऑडिटर हमारे पास नहीं है। कॉमन सेंस वाली बात हो गई। ऐसे ही तीसरी बात है ऑथेंटिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स। हम कोई सीआईडी नहीं है, हम कोई फॉरेंसिक डिपार्टमेंट वाले नहीं हैं, हमारे पास किसी प्रकार की कोई साइंटिफिक लेबोरेटरी नहीं है ये जानने के लिए कि कौन सा डॉक्यूमेंट सही है, ओरिजिनल है और कौन सा डॉक्यूमेंट डुप्लीकेट है या फॉर्ज्ड है या गलत है। An auditor is not an expert in authentication of documents. The genuineness of documents cannot be authenticated by him because he is not an expert in this field. अब यहाँ पे ऑथेंटिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट के जगह पर अगर मैं आपको ये एग्जांपल दूं कि आप असली नोट और नकली नोट में पहचान कैसे करोगे, तो हमारे जैसे नॉर्मल लोग पहले ही साइट में असली और नकली नोट का फ़र्क नहीं जान सकते। हमें या तो वो मशीन लगेगी जो इंफ्रारेड लाइट से या इन, लाइट से या इंफ्रारेड रेज से असली और नकली नोटों में फ़र्क करते हैं, या फिर हमें किसी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में जाना पड़ेगा या आरबीआई में जाना पड़ेगा to know whether this note is असली या नकली, है ना। इसी तरीके से जो हमारे पास डॉक्यूमेंट्स आते हैं relating to income, expense, asset, liability, अब ये ऑडिटर की जिम्मेदारी है नहीं है और उसके पास कॉम्पिटेंस भी नहीं है कि वो डॉक्यूमेंट असली है या नकली ये बता सके। जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन देगी वो हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो ये तीन बातें जो है, और इनके जैसे और भी बहुत सारे फील्ड्स हैं जो ऑडिटर के कॉम्पिटेंस के बाहर है, तो ऐसी चीज़ों में आपका स्कोप ऑफ Audit अप्लाई नहीं करेगा, ठीक है। पॉइंट नंबर बी क्या कहता है? Audit is distinct from investigation. तो यहाँ पे हमें ये एक बात बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया समझ लो, there is a difference between the process of audit and the process of investigation. दोनों अलग-अलग है, दोनों को मिक्सअप कभी मत करना। तो पॉइंट नंबर बी हमें क्या कहता है? Audit is distinct from investigation. Point number 1, an audit is not an official investigation into alleged wrongdoing. Auditor does not have any specific legal powers of search or recording statements of witnesses on oath which may be necessary for carrying out an official investigation. यानी सबूत और जो साक्ष्य होते हैं, जो विटनेस होते हैं, उनको हम, अ, आज के समय में तो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन पुराने समय में क्या होता था, पुलिस हो गई, सीआईडी हो गई, क्राइम ब्रांच वाले हो गए, जिनके पास सर्च एंड ऑफिशियल, अ, सर्च की ऑफिशियल पावर होती है या विटनेसेस का स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने की पावर होती है, वो क्या करते थे, बिठाते थे। जैसे हम टेलीविजन पे क्या देखते हैं, सीआईडी का एक ट्रेडमार्क झापड़ पड़ता है और सब सच उकल आता है। तो रियल लाइफ में वैसा नहीं होता है, रियल लाइफ में बहुत अलग प्रोसीजर होती है। लेकिन to give you and give you a visualisation, auditor के पास ऐसी पावर नहीं है कि वो किसी को बिठा के विटनेस बना के उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड करे, ये पावर ऑडिटर के पास नहीं होती है। और इससे रिलेटेड इसका मतलब क्या हुआ कि जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें अनलि-, ऐसा हम फॉर एग्जांपल कह सकते हैं कि अनलिमिटेड पावर्स आपके पास है, लेकिन जो Audit है वो पूरा का पूरा आपका फोकस करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड जितनी चीज़ें होगी वो ऑडिटर के कॉम्पिटेंस में है, उसके बारे में ऑडिटर के पास पावर्स है। लेकिन ऑडिटर के पास ये पावर नहीं है कि वो ये कह सके कि हाँ यहाँ पे गलती हुई है, अब तो मैं इसका इन्वेस्टिगेशन करूंगा। This is not the duty of auditor, this is outside the scope of auditor. Audit audit does not have any specific legal auditor does not have any specific legal powers of search or recording statement of witnesses on oath which may be necessary for carrying out an official investigation. अब देखो point number 2, audit is distinct from investigation, यानी Audit और इन्वेस्टिगेशन इन दोनों प्रोसेसेस में फर्क है। वो फर्क क्या है? Investigation is a critical examination of accounts with a special purpose. Investigation का एक स्पेशल पर्पस होता है। For example, if fraud is suspected and it is specifically called upon to check the accounts whether fraud really exists, it takes character of investigation. क्या कहते हैं ये लोग? If fraud is suspected and it is specifically called upon to check, यानी हमें ऐसा लगता है कि यार यहाँ पे फाइनेंशियल फ्रॉड हुआ है और उस फाइनेंशियल यहाँ पे फाइनेंशियल फ्रॉड हुआ है या नहीं, ये चेक करने के लिए जब हम किसी व्यक्ति को बुलाते हैं to check the financial statements, तब हम कह सकते हैं, तब वो जो प्रोसेस है वो इन्वेस्टिगेशन का स्वरूप ले लेती है। लेकिन Audit में क्या होता है? Audit में क्या होता है कि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है वो ख़त्म होने के बाद हम एक क्वालिफाइड Chartered Accountant को हायर करते हैं, यानी एंटिटी ऑफ बिजनेस एक क्वालिफाइड Chartered Accountant को हायर करती है, उसे अपनी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन देती है और वो बताती है कि जो भी बिजनेस और कमर्शियल लॉज है, जितने भी अकाउंटिंग रूल्स रेगुलेशंस लॉज है, उसके हिसाब से हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बने हैं या नहीं, ये चेक करके आप अपना Audit ओपिनियन दो और पैसे लेके फ्री हो जाओ। ठीक है, ये बेसिक चीज़ होती है। लेकिन इन्वेस्टिगेशन में क्या होता है? इन्वेस्टिगेशन होता ही तब है जब हमें लगता है कि यहाँ पे कोई क्रिमिनल एक्टिविटी हुई है, यहाँ पर कोई फ्रॉड हुआ है, तब इन्वेस्टिगेशन होता है। Audit जनरल रूटीन है, इन्वेस्टिगेशन स्पेशल रूटीन है। ठीक है, पॉइंट नंबर 3, Objective of Audit. अब Audit का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? इन्वेस्टिगेशन का ऑब्जेक्टिव तो आपको यहाँ पे बता दिया। अब Audit का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? The objective of Audit on the other hand, as has already been discussed, is to obtain reasonable assurance about whether the financial statements as a whole are free from material misstatement, whether due to fraud or error, thereby enabling the auditor to express an opinion. क्या है Audit का purpose? The purpose of Audit is to obtain reasonable assurance. Absolute assurance हम नहीं चाहते, हम रीजनेबल एश्योरेंस चाहते हैं। इन्वेस्टिगेशन में हमें एब्सोल्यूट एविडेंस चाहिए होता है, Audit में हमें रीजनेबल एश्योरेंस चाहिए होता है। ठीक है। About whether the financial statements as a whole are free from material misstatement. Material misstatement यानी क्या कि कोई ऐसा इंफॉर्मेशन जिस इंफॉर्मेशन के बेसिस के ऊपर बहुत सारे लोग अपना इकोनॉमिक या फाइनेंशियल डिसीजन लेते हैं, तो अगर ये जो बेसिक इंफॉर्मेशन है ये गलत हुई तो जो यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है वो जो इकोनॉमिक डिसीजंस लेने वाले हैं उनका डिसीजन भी गलत हो जाएगा। तो ऑडिटर को क्या इंश्योर करना पड़ता है? The financial statements are free from material misstatement, यानी जो यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनका नुकसान ना हो, ये इंश्योर करना ऑडिटर की जिम्मेदारी है। ठीक है, और वो रीजनेबल एश्योरेंस गैदर करके वो अपनी जिम्मेदारी फुलफिल कर सकता है। पॉइंट नंबर चार, स्कोप में क्या होता है? The scope of Audit is general and broad, whereas scope of investigation is specific and narrow. तो जब कोई आपको पूछे कि Audit का स्कोप किस तरीके का है तो आप बताओगे the scope of Audit is general and broad, क्योंकि वर्ड क्या यूज होते हैं? Financial statements as a whole. लेकिन जब हम इन्वेस्टिगेशन की बात करें तो इन्वेस्टिगेशन का स्कोप स्पेसिफिक होता है, नैरो होता है। जहां पे हमें डाउट होता है वहीं पे हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं। हम इन्वेस्टिगेशन सब लोगों का नहीं करते, हमें जहां पे लगता है फ्रॉड हुआ है उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन का ही इन्वेस्टिगेशन होगा, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन। अगर मैं सस्पेक्ट करता हूँ कि मेरे जो एक्सपेंसेस है, मेरे अकाउंटिंग डिपार्टमेंट वालों ने गड़बड़ी करके एक्सपेंसेस को इन्फ्लेट किया है और फेक डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए हैं और कंपनी से उन एक्सपेंसेस का रियम्बर्समेंट लेके खुद की जेब में डाला है, अगर मुझे ये लगता है so this is a fraud, fraud by collusion between two और मोर एम्प्लॉइज। तो अगर ऐसी चीज़ है तब मैं स्पेसिफिकली उन एक्सपेंसेस में हुआ फ्रॉड है उसको फाइंड आउट करने के लिए जो भी प्रोसीजर करूंगा उसे कहा जाता है इन्वेस्टिगेशन। लेकिन Audit में ऐसा नहीं होता। Audit में क्या होता है, जितने भी आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लाइन आइटम्स हैं उन सारे का आप जनरल चेकिंग करते हो। ठीक है, तो ये हो गया मेरे प्यारे मित्रों what the Audit में कौन सी चीज़ें इंक्लूड नहीं होती है, तो उसका आंसर आपको ये लिखना पड़ेगा। अगर एग्जाम में आपका क्वेश्चन आता है what is not included in Audit, तो आपको ये बताना पड़ेगा duties outside auditors competent and Audit is distinct from investigation. ये दो मुद्दे आपको मेंशन करने पड़ेंगे। फिर अभी हमारा क्या हो गया, हमारा पूरा का पूरा जो टॉपिक है स्कोप ऑफ Audit वाला, ये डिस्कस हो चुका है। इसमें हम लोगों ने दो मेन टॉपिक्स डिस्कस किए, Audit में क्या इंक्लूड होता है और Audit में क्या इंक्लूड नहीं होता है। दो एस्पेक्ट्स हमने कवर किए। अब हमारा टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग वाला पोर्शन आ रहा है, जिसमें हमने जो भी चीज़ें सीखी है, जो भी चीज़ें पढ़ी है, उसका एग्जामिनेशन होने वाला है कि हमें ये टॉपिक सही तरीके से समझा है या नहीं समझा है। तो पहला एग्जाम्पल देखो, Lalji Bhai has purchased shares of a company listed on NSE। तो एक व्यक्ति है लालजी भाई, उन्होंने इन्वेस्ट किया है। कहाँ पे इन्वेस्ट किया है? शेयर्स में। कौन सी कम, एक कंपनी है जो लिस्टेड है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर, उस कंपनी के शेयर्स हमारे लालजी भाई ने खरीदे हैं। ये बेसिक चीज आप ध्यान में रखो। The audited financial statements of the company provide picture of healthy financial performance having robust turnover, low debt and good profits. तो पहले सेंटेंस में हमें इन्वेस्टर की जानकारी दी, दूसरे सेंटेंस में हमें ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की जानकारी मिलती है। Audit, ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या रिफ्लेक्ट करने वाले हैं, क्या रिफ्लेक्ट करते हैं? ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स यानी Audit रिपोर्ट ये रिफ्लेक्ट करती है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो हेल्दी है, रोबस्ट टर्नओवर है, डेट लो है और प्रॉफिट्स अच्छे हैं। तीन इंडिकेटर्स यहाँ पे बताए हैं। On above basis he is absolutely satisfied, यानी लालजी भाई इन तीन बेसिस के ऊपर कि फाइनेंशियल परफॉर्मेंस रोबस्ट है, टर्नओवर अच्छा है, लो डेट है, प्रॉफिट अच्छे हैं। फाइनें-, लालजी भाई ने ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का थोड़ा एनालिसिस किया, उन्हें ये तीन बातें पता चली और उसके बेसिस पर ये जो लालजी भाई है इनका ओपिनियन क्या बनता है, he is absolutely satisfied that money invested by him is safe and there is no chance of losing his money. ये लालजी भाई का कहना है। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इन तीन इंडिकेटर्स को देखा है। Do audited results and audit reports of companies provide such assurance to investors like Lalji Bhai? Is thinking of Lalji Bhai correct? तो यहाँ पे हमें सवाल क्या पूछा गया है कि एक व्यक्ति है लालजी भाई जिन्होंने नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड एक कंपनी के शेयर्स में पैसा इन्वेस्ट किया है, उनका ये इकोनॉमिक डिसीजन लेने का बेसिस क्या था? तो उनका इकोनॉमिक डिसीजन लेने का बेसिस था फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स से उन्हें क्या पता चला? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में से उन्हें दो तीन चीजें पता चली। पहला, रोबस्ट टर्नओवर, ये पता चला उन्हें।
दूसरा डेट कम है कंपनी का और प्रॉफिट्स अच्छे हैं। ये तीन इंडिकेटर्स लालजी भाई को ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में से पता चले। उसके बेसिस के ऊपर, ऑन अबाउ बेसिस, इस ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के इंडिकेटर्स के ऊपर लालजी भाई का कहना है कि ही इज एब्सोल्युटली सेटिस्फाइड। अब यहाँ पे कीवर्ड है एब्सोल्युटली। अब मुझे आप एक बात बताओ, जब भी Audit वर्ड आता है, जब भी Audit वर्ड आता है तो हमारे सामने दो शब्द हमेशा लगने चाहिए। एक है रीजनेबल एश्योरेंस और दूसरा शब्द है आपका एब्सोल्यूट एश्योरेंस। ठीक है, Audit में हमें क्या मिलता है? Audit में हमें मिलता है रीजनेबल एश्योरेंस। Audit कभी भी हमें एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं देता है। तो यहीं पे आपका आंसर फाइनल हो जाता है इस क्वेश्चन का। यहाँ पे भी आप ये शब्द देखो एब्सोल्युटली, इसका मतलब क्या हुआ कि लालजी भाई फंस गए, है ना। लालजी भाई को ये पता नहीं था कि जो हमारा Audit है वो कभी भी एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं देता, वो देता है रीजनेबल एश्योरेंस। अब हमें सवाल क्या पूछा गया है, अब इस एब्सोल्यूट, वो एब्सोल्युटली सेटिस्फाइड है किस बात में, कि उनका पैसा सेफ है, there is no chance of losing his money. लेकिन हमारे जैसे जो पढ़े लिखे ऑडिटर्स हैं उनको पता है कि Audit में हमेशा रीजनेबल एश्योरेंस आपको मिलने वाला है, एब्सोल्यूट एश्योरेंस कभी भी कोई भी ऑडिटर आपको नहीं देगा। कोई भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स चाहे वो ऑडिटेड क्यों ना हो, वहाँ पे आपको एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं मिलने वाला है। तो यहीं पे हमारा आंसर फाइनल हो गया। अब हमारे सामने क्वेश्चन क्या फेंका गया है, Do audited results and audit reports of companies provide such assurance? Such assurance means absolute assurance to investors like Lalji Bhai. Is thinking of Lalji Bhai correct? No, thinking of Lalji Bhai is not correct, क्योंकि हमें पता है कि ऑडिटर, Audit का नेचर इस तरीके का है कि उसमें से जो भी Audit एविडेंस हम लोग गैदर करने वाले हैं वो हमेशा परसुएसिव होगा रादर देन कंक्लूसिव। तो कंक्लूसिव, परसुएसिव, Audit एविडेंस से हम हमेशा रीजनेबल एश्योरेंस ही गेन कर सकते हैं। ये बेसिक नेचर हुआ आपके आंसर का। आ जाओ, अब हम लोग इसका आंसर एग्जाम में किस तरीके से लिखना है वो देखते हैं। तो पॉइंट नंबर वन में आप क्या लिखोगे? नो, लालजी भाई thinking is not entirely correct. Not entirely correct, language के ऊपर ध्यान देना। While audit, while audited financial statements and audit reports provide a degree of assurance regarding the accuracy and reliability of company's financial performance, they do not provide absolute assurance that the investment is entirely risk-free. Reasonable assurance देता है, absolute assurance नहीं देता audited financial statements. The purpose of an audit As defined is to enhance the degree of confidence of intended users in the financial statements by expressing an opinion on whether the financial statements are prepared in all material respects in accordance with applicable financial reporting framework. तो आप सबसे पहले प्रोविजंस क्या है वो आप बता दोगे, ठीक है। फिर पॉइंट नंबर टू में क्या लिखोगे? Audited financial statements aim to give a true and fair view of company's financial position and performance. However, they do not eliminate all risk associated with the investment. हम इन्वेस्टमेंट के बारे में Audit नहीं दे रहे, हम financial statements as a whole उसके बारे में ओपिनियन दे रहे हैं। Various factors can impact the future performance of company, including market conditions, economic factors, regulatory changes and management decisions. कौन से कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो फ्यूचर परफॉर्मेंस कंपनी, कंपनी के फ्यूचर परफॉर्मेंस में इंपैक्ट कर सकते हैं। अब हम लोगों ने अभी-अभी एक रीसेंट पॉइंट पढ़ा था कि Audit किस फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का होता है। Audit हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का होता है, Audit फ्यूचर वाले फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का नहीं होता है। तो कभी भी जब आप ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखोगे तो कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड पता चलेगा, कंपनी फ्यूचर में कैसे परफॉर्म करने वाली है वो पता नहीं चलने वाला है। तो वही बात यहाँ पे आपको बताई जा रही है। फ्यूचर परफॉर्मेंस के ऊपर इंपैक्ट कौन से कौन से पॉइंट्स का हो सकता है, फ्यूचर परफॉर्मेंस के ऊपर कौन से कौन से चीज़ों का इम्पैक्ट हो सकता है। तो मार्केट कंडीशंस बदल सकती है, इकोनॉमिक फैक्टर्स बदल सकते हैं, कंपनी, अ, कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस में चेंजेस आ सकते हैं, है ना। उसके बाद में मैनेजमेंट के डिसीजंस गलत हो सकते हैं। तो इसकी, इनकी गारंटी ऑडिटर नहीं देता, मैनेजमेंट कुछ भी डिसीजन ले सकती है जिसकी वजह से फ़ायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है। None of which can be fully predicted or controlled by an audit. Point number 3, the audit provides reasonable assurance but not absolute assurance, meaning that there is still a possibility of undiscovered misstatement or fraud. हम एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं देते भैया, हम रीजनेबल एश्योरेंस देते हैं। हमारा Audit होने के बाद भी ये पॉसिबिलिटी है, हो सकती है कि आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ मिसस्टेटमेंट या फ्रॉड बाकी रह जाए, क्योंकि Audit इन्वेस्टिगेशन नहीं होता है। Audit का मतलब हम अपना ओपिनियन देते हैं, हम हर एक ट्रांजैक्शन को चेक नहीं करते, हम सैम्पलिंग बेसिस के ऊपर जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस है, पिछला ट्रैक रिकॉर्ड क्या है कंपनी का, आपकी accounting system, internal control system किस तरीके से काम करती है, उनके सारे के बेसिस के ऊपर अपना ओपिनियन बनाते हैं। प्लस जो ऑडिटर होता है उसके पास लिमिटेड रिसोर्सेस होते हैं, टाइम का कंस्ट्रेंट होता है, फाइनेंशियल फीस का कंस्ट्रेंट होता है। इसका मतलब क्या, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो आपका टैक्स Audit या जो भी स्टैट्यूटरी Audit का टाइम होगा, तो एक स्पेसिफिक थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद thirty days, forty days, sixty days एक स्पेसिफिक टाइम होता है। उस टाइम में आपको Audit कंप्लीट करके उसके ऊपर ओपिनियन देना होता है, यानी Audit रिपोर्ट प्रोवाइड करनी होती है। प्लस आपको Audit करने के लिए एक स्पेसिफिक अमाउंट की फीस दी जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि Audit कंडक्ट करने के लिए आपके पास समय भी लिमिटेड है और पैसे भी लिमिटेड है। जितना पैसा आपको मिलता है उसमें से आपको अपनी Audit टीम को भी पैसा देना है, Audit के खर्चे भी निकालने हैं और अपना प्रॉफिट भी आपको बचाना है। तो ये सारे कंस्ट्रेंट्स होते हैं Audit की प्रोसेस के ऊपर, और इसकी वजह से हम हमेशा Audit एविडेंस जो है वो रीजनेबल एश्योरेंस, Audit एविडेंस हमारा परसुएसिव होता है रादर देन कंक्लूसिव, और परसुएसिव Audit एविडेंस का रिजल्ट होता है रीजनेबल एश्योरेंस। कंक्लूसिव Audit का, कंक्लूसिव एविडेंस का आउटकम होता है एब्सोल्यूट एश्योरेंस। Audit में हमें क्या मिलता है? परसुएसिव एविडेंस। इन्वेस्टिगेशन में हो सकता है कि हमें कंक्लूसिव एविडेंस मिल जाए डिपेंडिंग ऑन द सर्कमस्टांसेस। तो इस तरीके से बात होती है। Therefore while the audited results can inform investment decisions, they should not be the sole basis, यानी आप पूरा का पूरा ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर रिलाय नहीं कर सकते for assuming complete safety of investment. Investors like Lalji Bhai should also consider other aspects such as market trends, industry performance and economic conditions before making investment decisions. ये बेसिक चीज़ आप अपने जवाब में इन तीन पॉइंट में Institute of Chartered Accountants of India के एग्जाम में जब अगर कोई इस तरीके का क्वेश्चन आता है तो आप लिख के आ जाओगे। लेकिन इंस्टीट्यूट जिस तरीके से हमारे पेपर चेक करता है, अगर आप ये आंसर लिखोगे या इससे अच्छा भी कोई आंसर लिख के आओगे तो भी कोई गारंटी नहीं है कि आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। वो सारी की सारी मर्जी इंस्टीट्यूट के हाथ में है, सारी की सारी मर्जी इंस्टीट्यूट की है। दया, मर्जी, मर्सी जो कहना है कहे, आपके नसीब में होगा तो आपको मार्क्स मिलेंगे, आपका नसीब खराब होगा तो कोई एग्जामिनर यानी जो पेपर चेक करने वाला होगा वो आपको बेकार मार्क्स दे के चले जाएगा। ठीक है, ये एक रियलिटी है। उसके बाद क्या होता है, क्वेश्चन नंबर वन हमारा डिस्कशन कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर। Good Deeds Limited is engaged in business of recycling of waste from dumping grounds of Municipal Corporation of Indore to usable manure. यानी एक कंपनी है गुड डीड्स लिमिटेड, उसका बिजनेस क्या है? Recycle of waste. वो रॉ मटेरियल कहाँ से लेती है? म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ इंदौर का जो ग्राउंड होता है वहां से वो रॉ मटेरियल लेके आती है और उसको ट्रांसफॉर्म करती है यूजेबल मैन्योर में। ठीक है, It is in this way also helping to make the city clean. During course of audit, Zoha and Zoha, a firm of auditors, it is observed by auditors that company has received a notice from Central Bench of National Green Tribunal. तो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है Central Bench of National Green Tribunal. तो ये जोहा एंड जोहा जो फर्म है, Audit करते समय उनको एक नोटिस दिखा। वो नोटिस किसने दिया था? Central Bench of National Green Tribunal for not following certain environmental regulations involving imposition of hefty monetary penalty. यानी ऑडिटर साहब को एक नोटिस दिखा। उस नोटिस में क्या था कि आपने एनवायरमेंटल रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया है या वॉयलेट किया है, जिसका रिजल्ट है hefty monetary penalty to the company, that is Good Deeds Limited के नाम पर एक हेफ्टी मॉनेटरी पेनल्टी भविष्य में लग सकती है। The company is yet to reply to the notice. Company ने अभी तक उस नोटिस का रिप्लाई नहीं दिया है। The auditors point out the same is not stated in notes to accounts, यानी प्रॉपर डिस्क्लोजर नहीं दिया हुआ है। In the financial statements, the company points out that auditors are going beyond the scope of their work. Does such a matter fall within the scope of audit? Yes. Penalty जितने हमारा पॉइंट क्या था? Covering all aspects of entity relating to financial statements, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड एंटिटी के जितने भी एस्पेक्ट्स है वो सारे के सारे स्कोप ऑफ Audit में इंक्लूड किए जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हुआ? जब कंपनी ने कहा कि ऑडिटर साहब आप अपन, ये आपके स्कोप में नहीं आता, तो ऑडिटर साहब जवाब क्या देंगे कि ये हमारे स्कोप में इंक्लूड होता है, आपको हेफ्टी मॉनेटरी पेनल्टी का नोट्स टू Accounts में प्रॉपर डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। तो क्या होता है पॉइंट नंबर वन क्या हम लिखेंगे? सबसे पहले तो स्कोप ऑफ Audit हम लोग बता देंगे उनको। The scope of an audit includes the examination of all aspects of entity that are relevant to the financial statements being audited. Clearly बता दिया। This involves ensuring that the financial statements provide a true and fair view of the company's financial position, including all material information that could affect users' understanding and decision. तो पॉइंट नंबर वन में हमें स्कोप और हमने उनको स्कोप ऑफ Audit बता दिया। पॉइंट नंबर टू हम क्या कहेंगे? मटेरियलिटी एंड डिस्क्लोजर, दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। Matters that could significantly impact the financial statements, hefty monetary policy can significantly impact financial statements, यानी गुड डीड्स लिमिटेड के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे उसका इंपैक्ट पड़ने वाला है। Such as potential penalties from regulatory bodies will will fall within the scope of audit. तो यहाँ पे हमने बता दिया कि भाई ये मटेरियल है और इसका डिस्क्लोजर लगना चाहिए।
Auditors are responsible for assessing whether such matters have been appropriately disclosed in the financial statements. Non-disclosure of significant potential liabilities could mislead the users of financial statements and affect their decision making. यानी गुड डीड्स लिमिटेड ने हेफ्टी मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में डिस्क्लोजर ना देके एक मटेरियल मिस स्टेटमेंट किया है। मटेरियल मिस स्टेटमेंट की वजह से जो इकोनॉमिक डिसीजन मेकर्स है उनके इकोनॉमिक डिसीजन के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो स्कोप ऑफ Audit में ये इंक्लूडेड है। मटेरियलिटी एंड डिस्क्लोजर से रिलेटेड प्रोविजंस हमने यहाँ पे समझा दी है। अब पॉइंट नंबर सी में हम आते हैं आंसर के और क्या कहते हैं, legal and regulatory compliance. Auditors are required to consider the entity's compliance with laws and regulations. यानी उन्होंने जो एनवायरमेंटल लॉज, गुड डीड्स ने एनवायरमेंटल लॉज एंड रेगुलेशंस का वायलेशन किया, उसकी वजह से उनके ऊपर पेनल्टी लगी। ठीक है, तो ऑडिटर क्या, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? Auditors are required to consider the entity's compliance with laws and regulations as non compliance can have a material impact on the financial statements. ठीक है, in this case the notice from the National Green Tribunal and the potential monetary penalty are significant enough to warrant disclosure in the financial statements. अब पॉइंट नंबर डी में हम अपना कंक्लूजन बता रहे हैं। कंक्लूजन क्या है हमारा? The matter of the notice from National Green Tribunal falls within the scope of audit. तो भैया क्लियरली स्कोप ऑफ Audit में इंक्लूड होता है, बता दिया हमने कंक्लूजन की पहली लाइन में। The auditors are correct in pointing out omission as it is material fact that should be disclosed in the notes to accounts. This ensures that financial statements present a true and fair view of company's financial position, considering all potential liabilities. <coughs> तो दोनों क्वेश्चंस में हमने स्कोप ऑफ Audit का आंसर दिया है। पहला, स्कोप ऑफ Audit में एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं आता, ये वाला क्वेश्चन था। और दूसरा, स्कोप ऑफ Audit में क्या इंक्लूड होता है, वो वाला कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हमें मिला। अब तीसरा जो क्वेश्चन है हमारा टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग, उसको भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है? A huge fire broke out in Noida plant of KT Limited. तो क्वेश्चन में हमारी ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है? केटी लिमिटेड। उसका लोकेशन क्या है? नोएडा, और उसका एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, वहां पे एक फायर एक्सीडेंट हुआ है। ये चीज़ आप ध्यान में रखो। Plant assets comprising buildings, machinery and inventories were insured from branch of a public sector insurance company. तो केटी लिमिटेड का जो प्लांट था उसके अंदर जो उनकी बिल्डिंग थी, मशीनरी थी, इन्वेंट्री थी, वहाँ पे आग लग गई। लेकिन एक अच्छी बात ये है कि ये सारी चीज़ें, बिल्डिंग, मशीनरी, इन्वेंट्रीज, ये इंश्योर्ड थी from a public sector insurance company.
ठीक है। <clears throat> फिर apart from an insurance surveyor who was deputed for assessing the loss, the regional office of insurance PSU also appointed a CA for verification of books of accounts or financial records of the company and circumstances surrounding the loss. He was also requested to submit an early report. Would the report by CA will be in the nature of audit report? अब यहाँ पे देखो हमारा कौन सा मुद्दा क्लियर होने वाला है, Audit और इन्वेस्टिगेशन, ये दोनों में फर्क होता है। ये वाला मुद्दा हमारा इस क्वेश्चन में फुलफिल होने वाला है। अब <clears throat> यहाँ पे जो इंश्योरेंस पब्लिक सेक्टर यूनिट जो है इंश्योरेंस का, उसने एक सीए को हायर किया है। उस Chartered Accountant को हायर किस लिए किया है? Complete audit of financial audit of financial statements के लिए नहीं किया है। जो फायर ब्रोकआउट हुई उसके लिए एक इंश्योरेंस सर्वेयर था। वो इंश्योरेंस सर्वेयर का काम क्या था? साइट पर जाके, यानी नोएडा प्लांट में जाके बिल्डिंग मशीनरी एंड इन्वेंट्रीज का कितना नुकसान हुआ है उसका सर्वे करना इस इंश्योरेंस सर्वेयर का काम था। Along with this insurance surveyor, इस इंश्योरेंस कंपनी ने एक Chartered Accountant को भी हायर किया और उनके बुक्स का वेरिफिकेशन करने का उसको काम दिया। लेकिन इन बुक्स का वेरिफिकेशन कहाँ तक सीमित था? सर्कमस्टांसेस सराउंडिंग द लॉस, यानी पूरे के पूरे एस्पेक्ट्स, एंटिटी के सारे एस्पेक्ट्स की जानकारी हमें नहीं चाहिए। एंटिटी के एसेट्स, बिल्डिंग, मशीनरी, इन्वेंट्रीज और जो आग लगी उससे रिलेटेड जो सर्कमस्टांसेस है उनसे रिलेटेड काम इस Chartered Accountant को दिया गया। He was also requested to submit an early report. Would the audit, would the report by CA is in the, will be in the nature of audit report. अब यहाँ पे इन्होंने पूरे क्वेश्चन में कहीं पे भी Audit रिपोर्ट ये वर्ड यूज नहीं किया है, यहाँ पे केवल रिपोर्ट यूज किया है। इसका मतलब क्या हुआ? This is a specific investigation, this is a specific work, it is not the audit work. अब आंसर देखो हम किस तरीके से लिखेंगे। Nature of CA's assignment involves verifying the accuracy and completeness of financial records, assessing the circumstances surrounding the loss. तीसरा point, determining the validity and extent of insurance claim. तीन काम इस Chartered Accountant को करने थे। फिर क्या होता है? Audit report versus investigation. Clarity के साथ हम लोगों को बताना है कि Audit क्या है और इन्वेस्टिगेशन क्या है। Audit रिपोर्ट का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? The primary objective of an audit report is to provide an opinion on whether the financial statements are prepared in all material respects in accordance with applicable financial reporting framework. Scope क्या होता है Audit का? Audit involves examining financial records, internal records and compliance with accounting standards and regulation. Investigation में क्या करते हैं हम? ऑब्जेक्टिव क्या होता है इन्वेस्टिगेशन का?
The CA's task in this context is to specifically investigate the insurance claim, including the circumstances of fire and the resulting financial loss. <coughs> Clearly इस क्वेश्चन में जो सीए को टास्क दिया गया था वो Audit के नेचर का नहीं था। उसके बाद में वो एक इन्वेस्टिगेशन प्रोजेक्ट है। उसके बाद में स्कोप क्या होता है इन्वेस्टिगेशन का? This involves a more detailed examination of specific events and transactions related to the fire incident at the insurance coverage. It is focused on determining the validity and extent of insurance claim rather than providing an overall opinion on the financial statements. पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ओपिनियन नहीं देते हम लोग। हम लोग केवल एसेट्स के एसेट्स में भी स्पेसिफिक एसेट्स जो है, पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इनकम, एक्सपेंस, असेट, लायबिलिटीज, ये सारी चीज़ें आ जाती है। और हम लोग केवल सारे के सारे एसेट साइड में जो बैलेंस शीट में है उसमें से भी स्पेसिफिक बिल्डिंग, मशीनरी और इन्वेंट्रीज, इन तीन एसेट्स के बारे में ही हम जानकारी Chartered Accountant को मांगते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, हम बहुत ही स्पेसिफिक जानकारी चाहिए, financial statement as a whole हमें जानकारी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे आपका पॉइंट नंबर टू क्लियर हो गया, investigation and audit report answer का। अब आप दोगे कंक्लूजन। कंक्लूजन में आपको क्या लिखना है? The report by the CA in this scenario is not in the nature of traditional audit report. Instead, it is an investigation report aimed at verifying the details of the insurance claim and the circumstances surrounding the fire loss. The objective is to provide the insurance company with an assessment of the legitimacy and accuracy of the claim rather than to express an opinion on the overall financial health or compliance of KT Limited. तो इस केस में जो भी टास्क इस Chartered Accountant को दिया गया था वो बहुत ही स्पेसिफिक था। इस एग्जाम्पल में स्पेसिफिक काम के लिए Chartered Accountant को हायर किया गया। Financial statements as a whole इसके ऊपर उसको ओपिनियन नहीं मांगा, Chartered Accountant को ओपिनियन मांगा बिल्डिंग, मशीनरी एंड इन्वेंट्रीज के ऊपर और स्पेसिफिक इंसिडेंट्स के ऊपर। पूरे फाइनेंशियल ईयर का रिपोर्ट नहीं मांगा, स्पेसिफिक जिस दिन आग लगी उसके इर्द गिर्द के क्या सर्कमस्टांसेस थे और बिल्डिंग, मशीनरी, इन्वेंट्री इनका कितना नुकसान हुआ और एक्चुअल जो इंश्योरेंस सर्वेयर ने क्लेम का अमाउंट निकाला है वो ठीक है या नहीं है। ये बेसिक काम यहाँ पे इन्होंने दिया था। तो ये तीन ट्रिकी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आने की संभावना है इन दिस कॉन्टेक्स्ट। अब इसमें कुछ अलग मिक्सिंग कर सकते हैं वो लोग। तो जब भी आप स्कोप ऑफ Audit से रिलेटेड क्वेश्चंस पढ़ोगे तो शब्दों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना। जैसे कि हम लोगों ने पहले सवाल में जो लालजी भाई वाला सवाल था उसमें हम लोगों ने पटाख से पकड़ लिया कि भाई पूरे क्वेश्चन में एब्सोल्यूट एश्योरेंस की बात हो रही है, है ना, और हमारा Audit क्या कहता है, रीजनेबल एश्योरेंस। तीसरे क्वेश्चन में हमने वर्ड क्या पकड़ लिया, <clears throat> जो हमारा तीसरा क्वेश्चन था, कहा गया अरे जल्दी आ जा, हाँ ये हो गया। इस पूरे क्वेश्चन में Audit रिपोर्ट कहीं पे भी वर्ड यूज नहीं हुआ, केवल रिपोर्ट यानी अर्ली रिपोर्ट हुआ। अब यहाँ पे इंस्टीट्यूट चतुराई क्या करता है, Audit रिपोर्ट, अर्ली रिपोर्ट ऐसे राइमिंग वर्ड यूज करेगा ताकि आपके माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट हो जाए कि Audit रिपोर्ट की बात हो रही है या अर्ली रिपोर्ट की बात हो रही है। यहाँ पे ये अर्ली रिपोर्ट नहीं भी देते तो भी चलता था। तो ये गेम आपको समझना पड़ेगा। जब भी आप क्वेश्चन पढ़ोगे, क्वेश्चन में दिए हुए हर एक शब्द के ऊपर, हर एक सेंटेंस के ऊपर आपको ध्यान रखना है। और क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते ही अगर आपके दिमाग में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है तो क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते ही आपका आंसर क्रिएट हो जाएगा और तुरंत आपको एग्जाम में आंसर लिखना शुरू करना है। ये कैपेबिलिटी आपको लानी है। अब ये कैपेबिलिटी लाने के लिए आपको हो सकता है चार रिवीजन लगे, पांच रिवीजन लगे या दस रिवीजन लगे, वो रिवीजन गिनना छोड़ दो। जब तक ये कैपेबिलिटी आपके में नहीं आती तब तक आपको पढ़ाई करते रहना है। जब तक आपकी CA Intermediate के ग्रुप वन ग्रुप टू पास नहीं होते तब तक आपको पढ़ाई करते रहना है। जब तक आपका CA Final का ग्रुप वन ग्रुप टू और सारा ओरिएंटेशन ये नहीं होता है तब तक आपको पढ़ाई करते रहना है। उसमें आपकी दस रिवीजन हो, पंद्रह रिवीजन हो, बारह रिवीजन हो, दो रिवीजन हो, एक रिवीजन हो, it does not matter. Matter क्या करता है, आपके दिमाग में सारा का सारा डेटा एकदम फ्रेश रहना चाहिए और एग्जाम के जो तीन घंटे होते हैं उन तीन घंटों में आप उन आंसर्स को डिलीवर कर पाओ। This is what matters. Number of revisions does not matter. दिमाग में रट्टा है या नहीं, दिमाग में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है या नहीं, ये माइंड करता है, ये मैटर करता है। ठीक है, तो मेरे प्यारे Future Chartered Accountants, <clears throat> इस तरीके से इस वीडियो का भी एक बहुत ही अत्यंत सुखद अंत हम लोग करते हैं और स्कोप ऑफ Audit ये टॉपिक आपका कंप्लीट डिस्कस हो चुका है, ऐसा मैं घोषित करता हूँ। ठीक है, अब अगला टॉपिक हमारा कौन सा रहेगा, इसके बाद वाला जो वीडियो बनेगा उसमें मेरे प्यारे Future Chartered Accountants हम लोग पढ़ने वाले हैं एक टॉपिक जिसका नाम है इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ Audit. ये वाला टॉपिक भी एग्जाम में क्वेश्चन आने के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो अगला वीडियो भी आप लोग मिस मत करना।
अब जाने से पहले एज यूजुअल आप सब लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट। ये मेरा YouTube चैनल है जिसका नाम है Shreenidhi Borikar CA Intermediate। इसको आप YouTube पे ढूंढिए, इसमें आपको CA Intermediate से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे। करंटली मैंने Audit से रिलेटेड वीडियोस डालना शुरू किए हैं। वीडियो क्रमांक एक, दो और तीन, तीन वीडियोस Audit के चैप्टर वन के आ चुके हैं। This is the fourth video. और ऐसे ही करके जितने भी आपके Audit के चैप्टर्स हैं, मेरा पूरा का पूरा इंटेंशन है, पूरा का पूरा प्लान है कि आपके लिए YouTube के ऊपर Audit का पूरा का पूरा सिलेबस, वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल करा दूं। तो इसके लिए मुझे आपका सपोर्ट चाहिए। सपोर्ट किस फॉर्म में चाहिए? वीडियो को ढूंढिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और अपने CA Students के साथ जो आपके दोस्त है, सीए कम्युनिटी जहाँ पर आपका ग्रुप्स होंगे वहाँ पर इसे शेयर करिए ताकि सारे CA Students को इसका फ़ायदा हो। और मुझे क्या फ़ायदा होगा इसका? मॉनेटरी फ़ायदा तो होगा ही डेफिनेटली, जब चैनल मोनेटाइज होगा तब, वो बात की बात है। लेकिन सबसे पहली बात क्या हो जाएगी कि जो स्टूडेंट्स है, अभी मेरे सामने कोई भी स्टूडेंट नहीं बैठा है, इसका मतलब क्या हुआ, मुझे कोई भी फीडबैक नहीं मिल रहा है कि आपको मैं जो सिखा रहा हूँ वो आपको समझ रहा है या नहीं समझ रहा है। तो सबसे मेन चीज़ मुझे क्या चाहिए कि आप कमेंट सेक्शन में अपना जेन्युइन फीडबैक दो कि कौन सा टॉपिक मैंने अच्छे तरीके से पढ़ाया, कौन से टॉपिक में मुझे अपना डिक्टेशन, मेरा एक्सप्लेनेशन इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो ये लाइव फीडबैक, क्योंकि जब तक स्टूडेंट्स का फीडबैक नहीं आएगा मेरा टीचिंग इंप्रूव नहीं होगा। तो ये दो एस्पेक्ट्स हैं। इन दो एस्पेक्ट्स में से पहला एस्पेक्ट्स में सेकंड वाला जो एस्पेक्ट है, feedback of students to improve my own teaching, मेरी डिलीवरी स्टाइल, मेरे वीडियोस की स्टाइल, ये सारा इंप्रूव होना चाहिए और ये डिपेंड करता है आप लोगों के ऊपर, ठीक है। तो आप कमेंट सेक्शन का पॉजिटिवली, कंस्ट्रक्टिवली यूज़ करिए to give me your genuine feedback, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ाई करिए, लाइफ को एंजॉय करिए, ठीक है। चलो बाय बाय।